हेलो एवरीवन, मैं आपका वीएस सर इस सेशन में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं स्लाइड पर, आज हम लोग JEE Main टॉपिक्स जिसमें चार चैप्टर्स इन्वॉल्व रहते हैं, set relation, height and distance, mathematical reasoning and measurement of central tendency, इन चारों को अपन इस सेशन में डील करेंगे। ओके, स्टार्टिंग करेंगे अपन सेट एंड रिलेशन से, उसके बाद अपन आएंगे मैथमेटिकल रीजनिंग में, उसके बाद अपन आएंगे मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी में, and soon after that we are going to deal with height and distance. तो आप आराम से इस सेशन का लुत्फ उठाइए, आराम से सुनिए, जैसा जैसा मैं कहता जाऊंगा वैसा वैसा करते जाइए और समझते जाइए, ठीक है। तो JEE Main Topic नाम से <coughs> इन चारों चैप्टर्स को अपन ने बंडल अप किया है और स्टार्टिंग करेंगे अपन सेट एंड रिलेशन से, ठीक है। स्टार्टिंग में थ्योरी आएगी, थ्योरी को अपन थोड़ा सा फास्ट वे में पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि थ्योरेटिकली अपन वैसे भी <coughs> चीज़ों के बारे में काफ़ी कुछ जान चुके हैं, ठीक है। मेन एम्फेसिस अपना होगा क्वेश्चंस पे और कोशिश अपन ने की है इस सेशन में चारों टॉपिक्स को कवर अप करने के लिए, ठीक है। तो इसीलिए आप स्टिक, अ, होकर के वीडियो को देखते रहें और, अ, लाइक कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं थ्योरी से। सेट थ्योरी। देखिए सेट का मतलब क्या होता है? Set is a collection of well defined distinguishable objects. Well defined और डिस्टिंग्विशेबल, यहां पर दो वर्ड्स आए हैं। वेल डिफाइंड का मतलब क्या है और डिस्टिंग्विशेबल का मतलब क्या है? डिस्टिंग्विशेबल का मतलब होता है आपस में अलग-अलग, ठीक है। और वेल डिफाइंड का मतलब यानी कि जैसे कि मैंने वॉवल्स जब कहा आपके सामने, तो आपके दिमाग में केवल 26 अल्फ़ाबेट्स में से कितने अल्फ़ाबेट्स आए? ए, ई, आई, ओ और यू। इसका मतलब वॉवल्स बोलने पर आपके दिमाग में बाकी, <coughs> बाकी के अल्फ़ाबेट्स नहीं आए, सिर्फ क्या आए? ए, ई, आई, ओ, यू। इसका मतलब वॉवल्स अपने आप में वेल डिफाइंड है और डिस्टिंग्विशेबल तो वो थे ही, क्योंकि ए, ई, आई, ओ, यू आपस में अलग-अलग है। तो ये मतलब है वेल डिफाइंड और डिस्टिंग्विशेबल का। ओके, तो वेल डिफाइंड डिस्टिंग्विशेबल ऑब्जेक्ट्स का कलेक्शन होता है। सेट को जो है डिनोट करने के लिए हम लोग करली ब्रेसेस का इस्तेमाल करते हैं, और जैसे नेचुरल नंबर का सेट है तो कैपिटल एन का इस्तेमाल करेंगे उसको डिनोट करने के लिए, और नेचुरल नंबर लिखना है तो 1 2 3 सेपरेटेड बाय कॉमास। <coughs> इस फॉर्मेट को हम लोग कहते हैं रोस्टर फॉर्म। इस फॉर्मेट को हम लोग क्या कहते हैं? Roster form. रोस्टर फॉर्म में क्या होता है, आपको सेट के सारे एलिमेंट्स नजर आ जाते हैं, है ना, क्योंकि they all are separated by commas written under curly braces. Okay, now एक और फॉर्मेट होता है, अगर इसी को मुझे सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना हो तो सेट बिल्डर फॉर्म क्या, फॉर्म क्या होता है, उसमें आपको, अ, पूरे एलिमेंट्स ना दिखा करके एक जस्ट इंफॉर्मेशन दी जाती है जिसकी मदद से आपको सारे एलिमेंट्स खुद ही जज करने पड़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे आपको नेचुरल नंबर ही लिख करके देना है सेट बिल्डर फॉर्म में, तो मैं लिखूंगा x such that X, X such that X is a natural number, X इस प्रकार कि एक्स एक नेचुरल नंबर है, बस मैं ये लिख दूंगा तो अपने आप आपके दिमाग में आ जाएगा कि इस सेट के अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स होने वाले हैं, 1 2 3 4 लाइक दिस। ये होती है सेट बिल्डर फॉर्म। इस फॉर्मेट को क्या कहते हैं अपन लोग, इस फॉर्मेट को अपन कहते हैं सेट बिल्डर फॉर्म। ओके, समझ में आ रहा है बच्चों? तो ये हो गया आपके पास। अच्छा, इसके बाद आता है cardinal number of set. Cardinal number of set का मतलब है सेट के अंदर कितने एलिमेंट्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं वॉवल की बात करूं तो वॉवल्स के सेट में ए, ई, आई, ओ, यू, ये 5 एलिमेंट्स बैठे हुए हैं, तो अपन कहेंगे number of elements in set of vowels is 5। तो this is cardinal number of that set. Okay, got it. <coughs> फिर ये मैंने आपको बताया रोस्टर फॉर्म और सेट बिल्डर फॉर्म, दोनों बार, दोनों बातें मैंने आपको क्लियर कर ही दी है, ठीक है। इसके बाद आता है types of sets. Types of sets में बच्चों सबसे पहले अपन बात करेंगे वॉइड सेट की। वॉइड सेट यानी कि एम्प्टी सेट। एम्प्टी सेट का मतलब नाम से बहुत कुछ पता पड़ रहा है आपको। एम्प्टी सेट का मतलब है जिसमें कोई भी एलिमेंट ना हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहूं कि कोई सेट ए है जिसमें x इस प्रकार है कि x square plus one equal to zero है और मैंने कहा x is रियल नंबर, तो क्या ये कभी संभव हो पाएगा कि किसी भी रियल नंबर का स्क्वायर करके उस पर 1 जोड़ने पर 0 हो जाए? ऐसा कभी भी नहीं हो पाएगा। तो इसका मतलब ए के अंदर कोई भी एलिमेंट, कोई भी ऐसा एक्स पॉसिबल नहीं है। तो ए को अपन लिख देंगे एम्प्टी सेट, और एम्प्टी सेट को डिनोट करने का क्या तरीका होता है? एम्प्टी सेट को डिनोट करने का तरीका होता है फाई या फिर एम्प्टी अंडर टू ब्रेसेस, ठीक है, करली ब्रैकेट के अंदर बिल्कुल एम्प्टी छोड़ दो आप। ये दोनों नोटेशंस किसकी हैं? एम्प्टी सेट की हैं। ओके, उसके बाद आता है अपने पास सिंगलटन सेट। सिंगलटन सेट का मतलब है, नाम से पता पड़ रहा है, कोई भी एक ऐसा सेट जिसमें केवल एक ही एलिमेंट हो, only one element is sitting inside it. For example मैंने कोई सेट ए लिखा और मैंने उसके अंदर केवल, अ, पी को बिठा दिया, <coughs> तो क्योंकि इस, इस सेट के अंदर केवल एक ही एलिमेंट है, इसका कार्डिनल नंबर केवल 1 है, तो ये सिंगलटन सेट कहलाता है। उसके बाद आता है फाइनाइट सेट। फाइनाइट सेट का मतलब होता है जिसमें आप उसके एलिमेंट्स को काउंट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल वॉवल्स के सेट के अंदर अपन उसके एलिमेंट्स को काउंट कर सकते हैं, वो 5 होते हैं। इनफाइनाइट सेट क्या होता है? इनफाइनाइट सेट का मतलब जिसके एलिमेंट्स को आप काउंट नहीं कर सकते। For example set of natural numbers, natural numbers का सेट जो होता है, होल नंबर्स का सेट जो होता है, रैशनल नंबर का सेट जो होता है, इनके एलिमेंट्स को अपन काउंट नहीं कर सकते, they are infinite in numbers. उसके बाद आता है हमारे पास इक्विवेलेंट सेट। इक्विवेलेंट सेट क्या होता है? दो सेट्स ए और बी इक्विवेलेंट तब कहलाते हैं, दो, अ, दो sets A and B equivalent तब कहलाते हैं जब उनके नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो होते हैं वो सेम होते हैं, ठीक है। यानी कि अगर सेट ए में नंबर ऑफ एलिमेंट्स एम है तो सेट बी में भी नंबर ऑफ एलिमेंट्स एम ही हो। ओके, तो देखिएगा ध्यान से, जैसे कि मान लो सेट ए है उसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स तीन है, सेट बी है उसमें भी नंबर ऑफ एलिमेंट्स तीन है। अगर दोनों में नंबर ऑफ एलिमेंट्स यानी कि cardinal number of set same है तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स और, uh, in A and number of elements in set B अगर सेम हो तो ए और बी को हम कहते हैं इक्विवेलेंट सेट। इक्वल सेट्स क्या होते हैं? इक्वल सेट्स का मतलब है, इक्वल सेट का मतलब है, देखिए इक्वल सेट का मतलब है जब सेट ए के अंदर जो एलिमेंट्स हैं, सेट ए के अंदर जो एलिमेंट्स हैं, जैसे मान लो मैंने ले लिए ए बी सी, वही एलिमेंट सेट बी में भी हों, ए बी सी, किसी भी ऑर्डर में हो, ऑर्डर से कोई लेना देना हमें नहीं है, ऑर्डर कुछ भी हो डजेंट मैटर, लेकिन एलिमेंट्स वही होने चाहिए। मतलब सेट ए के जो एलिमेंट्स हैं वही सेट बी के भी एलिमेंट्स हों तो सेट ए और सेट बी को इक्वल सेट्स कहा जाएगा। ठीक है, देखो क्या लिखा हुआ है, every element of set A is a member of B and every element of B is a member of A, तब ए बराबर बी कहलाता है। ठीक है, इसका मतलब ये हो गया, आप देख सकते हो दो इक्वल सेट्स अगर होंगे तो उनके कार्डिनल नंबर भी सेम होंगे। कार्डिनल नंबर मतलब उनके अंदर जो एलिमेंट्स की संख्या है वो भी सेम होनी चाहिए, और अगर ऐसा होगा तो इसका मतलब हर एक इक्वल सेट का पेयर जो होता है वो इक्विवेलेंट सेट का पेयर भी होगा, वो इक्विवेलेंट सेट का पेयर भी होगा। क्लियर? <coughs> इसके बाद यूनिवर्सल सेट। देखिए यूनिवर्सल सेट अपने आप में बहुत बड़ी बात, कोई भी सेट यूनिवर्सल सेट कहलाएगा अगर उस समय जितने भी सेट्स प्रेजेंट हैं कंसिडरेशन में वो सब उसी के सबसेट हो जाए। ठीक है, सबसेट क्या होता है ये मैं आपको बता दूं पहले से ही। जैसे मान लो सेट ए है, सेट ए में मेरे पास है one two three four five, okay, और सेट बी में मैंने लिया है थ्री और फाइव। तो सेट बी के सभी एलिमेंट्स अगर ए से चुराए गए हैं तो सेट बी कहलाएगा सबसेट ऑफ ए, ये अपन जानते ही हैं, और उस समय ए कहलाता है सुपरसेट ऑफ बी। तो एक ऐसा सेट यूनिवर्सल सेट कहलाएगा जो गिवन पॉइंट ऑफ टाइम पे जो भी सेट्स कंसिडरेशन में है उन सब का सुपरसेट है, तब वो यूनिवर्सल सेट कहलाता है। ओके, इसके बाद देखिए यहां पर सबसेट आ गया। सबसेट के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है। नंबर ऑफ सबसेट्स क्या होते हैं? अगर किसी सेट में एन एलिमेंट्स हैं तो उसके नंबर ऑफ सबसेट्स होंगे टू की पावर एन। और याद रहे इम्प्रॉपर सबसेट केवल एक होता है और वो होता है खुद वो set. Null set is not a improper set, वो प्रॉपर सबसेट, इम्प्रॉपर सबसेट, वो होता है प्रॉपर सबसेट। ओके, तो अगर आपसे कोई पूछ ले नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट्स बताओ, नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट्स बताओ, तो आप बताओगे टू की पावर एन माइनस वन। ये वन क्यों आया है? सेट इटसेल्फ के लिए, क्योंकि सेट इटसेल्फ ही एकमात्र इम्प्रॉपर सबसेट होता है।
क्लियर है? उसके बाद देखो जो नंबर ऑफ सबसेट होते हैं वो 2 की पावर एन होते हैं। क्यों? क्योंकि देखो मान लो अगर मेरे पास सेट ए है और उसमें एलिमेंट्स हैं 1, 2 और 3, और अगर मुझे इसमें सबसेट्स बनाने हैं, ठीक है, मुझे क्या बनाने हैं, मुझे सबसेट्स बनाने हैं, तो सबसेट्स क्या होंगे, एक तो फाइव होगा, एम्प्टी सेट तो सबका ही सबसेट होता है, एक सिंगल एलिमेंट को लेकर बना सकते हो 1 2 3, एक दो दो एलिमेंट्स को लेकर के 1 2, है ना, देन 2 3, ओके, देन 1 3, और एक वो सेट खुद 1 2 3। तो आप देखो कितने सेट हो गए, ये कितने सबसेट हो गए, 8 सबसेट हो गए। एलिमेंट्स कितने थे, 3, तो नंबर ऑफ सबसेट्स की क्वांटिटी कितनी आई, 2 की पावर 3, दैट इज 8। इसलिए हमने कहा नंबर ऑफ सबसेट्स की वैल्यू होती है हमेशा 2 की power n, where n is the cardinal number of given set. Okay, उसके बाद बात करते हैं पावर सेट की। पावर सेट का मतलब क्या होता है, मान लो हमें सेट ए दे रखा है, सेट ए में है पी और क्यू, ओके, तो इसके जो सबसेट बनेंगे वो कौन होंगे, एक तो फाई होगा, एक पी होगा, एक क्यू होगा और एक पूरा सेट होगा पी कॉमा क्यू। अब इन सबसेट्स का भी जो सेट होगा, मतलब जब इनको भी करली ब्रैकेट्स में रख दिया जाए, तब इसको हम बोलते हैं पावर सेट ऑफ ए। अब पढ़ो इसको, collection of all subsets of set A is called power set of A. Clear है, डिनोटेड बाय पी ए। तो आप देख सकते हो सबसेट की क्वांटिटीज कितनी होती है, 2 की पावर एन, क्योंकि यहां पर एन बराबर 2 है, तो 2 की पावर 2 हो जाएगी। और ये एलिमेंट्स बैठेंगे किसके अंदर, पावर सेट के अंदर। तो पावर सेट के अंदर क्वांटिटी कितनी हो जाएगी, 2 की पावर एन ही हो जाएगी। ओके, <coughs> फिर आते हैं ऑयलर डायग्राम्स या वेन डायग्राम्स। वेन डायग्राम्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि इनका यूज बहुत तगड़ा है JEE के अंदर। वेन डायग्राम्स की, अ, अंडरस्टैंडिंग अगर आपके दिमाग में बैठ जाए सेट के अंदर ही, तो आप बहुत सारी चीज़ें जैसे कि पी एंड सी के क्वेश्चंस कर सकते हो, जैसे कि आप मैथमेटिकल रीजनिंग के क्वेश्चंस कर सकते हो, आप, अ, प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस कर सकते हो। इन सब में वेन डायग्राम का बढ़ चढ़ करके इस्तेमाल होता है, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए। देखिए वेन डायग्राम में क्या है, जैसे यहाँ पर ये दे रखा है, आप क्लियरली देख सकते हो बी एक सेट है और जो सबसे बड़ा सेट होता है वो रेक्टेंगल के फॉर्म में यूनिवर्सल सेट होता है वेन डायग्राम में। फिर बी एक सेट आया, बी के अंदर ए बैठा है, मतलब कि आप देख सकते हो, देख के बता सकते हो A is subset of B. Okay, फिर यहां पर एक टर्म आया कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट, इसको मैं आपको बताता हूं। कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट का मतलब क्या होता है, वेन डायग्राम में अगर ये हिस्सा सेट ए का है तो इसके अलावा जो भी हिस्सा है वो कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट ए का है, जिसे हम ए बार से या ए डैश से या ए के ऊपर सी लगा करके डिनोट करते हैं। ये कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए सेट होता है। ओके, उसके बाद देखो यूनियन ऑफ टू सेट्स, अगर दो सेट्स हमारे पास इस तरीके से हैं, इनका यूनियन करना है <coughs> तो यानी कि इन दोनों को शेड कर दो इस तरीके से, ठीक है, ए यूनियन बी हो गया, ठीक है। यहाँ पर भी ए यूनियन बी कर सकते हो, अगर ये अलग अलग है, इनमें कोई इंटरसेक्शन नहीं है तो वो इंडिविजुअली भी मर्ज हो जाएंगे, ठीक है। बेसिकली होता क्या है, सुनो ध्यान से, अगर सेट ए है हमारे पास वन टू थ्री और सेट बी है हमारे पास फाइव और सेवन, तो ये, ये वाला केस है क्योंकि इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। यूनियन अगर आपको करना है तो यूनियन का मतलब जस्ट क्या होता है, जस्ट दोनों के एलिमेंट्स को मर्ज कर दो, ठीक है, यानी कि यहां पर आ जाएगा वन टू थ्री फाइव और सेवन, मर्ज कर दिया। और अगर कभी इंटरसेक्शन निकल आए दोनों के बीच में, जैसे मान लो मैंने ले लिया वन टू और थ्री, फिर मैंने ले लिया थ्री और फोर, तो अब आप इस केस पे आ गए, यहां पर आपके पास इंटरसेक्शन में फोर थ्री है। इंटरसेक्शन का मतलब दोनों सेट्स में जो कॉमन एलिमेंट्स हो, ओके। तो जब आप <coughs> ए यूनियन बी करोगे ना, तो याद रहे सेट में हर एक एलिमेंट डिस्टिंग्विशेबल होना चाहिए, तो जो एलिमेंट रिपीट हो रहा होगा ना वो एक ही बार लिखा जाएगा, तो ये हो जाएगा वन टू थ्री फोर, ओके। तो आपको यूनियन में तो बस मर्ज ही करना होता है। फिर आता है intersection of two sets. Intersection of two sets का मतलब है कि दो सेट्स के बीच में अगर कोई कॉमन एलिमेंट है तो उसको इस तरीके से दर्शाया जाएगा, okay. Disjoint set, disjoint set दो सेट्स ए और बी डिसजॉइंट कहलाते हैं अगर उनमें कुछ भी इंटरसेक्शन ना हो, यानी कि उनका इंटरसेक्शन करने पर हमें हमेशा एम्प्टी सेट मिले, फाई मिले। देखो A intersection B is phi, तब हम उसको कहेंगे डिसजॉइंट सेट। एग्जाम्पल देख लो, ए के अंदर वन टू थ्री है, बी के अंदर फोर फाइव सिक्स है, सी के अंदर फोर सेवन नाइन है, तो ए और बी यहां पर कहलाएंगे डिसजॉइंट सेट्स। क्यों? क्योंकि वन टू थ्री और फोर फाइव सिक्स दे रखे हैं, कुछ भी कॉमन नहीं है, जबकि बी और सी कहलाएंगे इंटरसेक्टिंग सेट्स। क्लियर है? <clears throat> इसके बाद देखिए कॉम्प्लीमेंट्री सेट, पहले ही बता चुका हूं कॉम्प्लीमेंट्री सेट का मतलब क्या होता है। अगर हमारे पास यूनिवर्सल सेट ये है वन टू फिफ्टी, अगर हमारे पास यूनिवर्सल सेट ये है वन टू फिफ्टी दे रखा है, ठीक है, और सेट ए क्या है, सेट ए है हमारे पास वन टू थ्री फोर फाइव, तो वन टू फिफ्टी में वन टू थ्री फोर फाइव के अलावा जो भी बचा, यानी कि सिक्स से लेकर फिफ्टी, वो सब हो जाएगा इसका कॉम्प्लीमेंट्री। क्या हो जाएगा इसका कॉम्प्लीमेंट्री। इसके बाद आता है difference of two sets. Difference of two sets में देखिए दो सेट्स ए और बी का जो डिफरेंस है वो क्या होता है मैं आपको बताता हूं। बेसिकली अगर आपको ए माइनस बी की बात करनी है तो आपका आंसर क्या होगा, all those elements, all those elements which are in set A, which are in set A but not in set B, लेकिन सेट बी में ना हो।
ए माइनस बी का मतलब ही होता है, तो बी माइनस ए का मतलब भी यही होगा, मतलब कि बी माइनस ए अगर आपको करना है तो वो सारे एलिमेंट्स आपका आंसर होंगे जो कि सेट बी में है, सेट ए में नहीं है। ठीक है, यहाँ पर ये लिखा हुआ है, देखो ए माइनस बी का मतलब है all x such that x belonging to A and x not belonging to B. ठीक है, तो अगर आप वेन डायग्राम से समझें तो शुद्ध ए जो होगा वो ए माइनस बी होगा। ए माइनस बी को आप याद रखें, इट इज शुद्ध ए, यानी जिसमें बी का जरा सा भी हिस्सा ना हो, प्योर ए हो, वो ए माइनस बी है। प्योर बी हो वो बी माइनस ए है। क्लियर है? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहां पर सेट ए ले लूं, लेट से 1 2 5 7 9, अगर मैं यहां पर सेट बी ले लूं, लेट से 2 7 8, तो अब अगर मैं आपसे ए माइनस बी की बात करूं तो सिर्फ वो एलिमेंट्स आएंगे जो सिर्फ ए में हो, बी में ना हो। तो 1 है एक, तो एक 5 है और एक 9 है। अगर मैं आपसे बी माइनस ए की बात करूं तो सिर्फ वो एलिमेंट्स आएंगे जो सिर्फ बी में हो, ए में ना हो। 2 और 7 तो दोनों ए में मिलेंगे आपको, तो सिर्फ 8 आंसर होगा। क्लियर है? इसके बाद symmetric difference of two sets. देखो अगर आपके पास ए माइनस बी है, अगर आपके पास बी माइनस ए है, तो इन दोनों का जो यूनियन होता है, इन दोनों का जो यूनियन होगा वो कहलाता है symmetric difference of two sets. ठीक है ना? Set of all those elements which are obtained by union of the difference of A and B and B minus A and B and difference of B and A. A minus B और B minus A का जो यूनियन होगा वही आपका कहलाता है symmetric difference of two sets. इसको डिनोट कैसे किया जाता है? इसको डिनोट किया जाता है इस ट्रायंगल से। ठीक है, <coughs> number of elements in different sets, ये वेरियस थ्योरम्स हैं जो कि वेन डायग्राम से निकल करके बाहर आती हैं, जैसे कि N A union B is always N A plus N B minus N intersection B, N A union B is N A plus N B. अगर ए और बी डिसजॉइंट सेट्स हैं, क्योंकि ए इंटरसेक्शन बी में तो 5 रहेगा तो उसके नंबर ऑफ एलिमेंट 0 हो जाएंगे, तो इस एलिमेंट, इस थ्योरम में आप 0 डाल दीजिए तो नीचे वाली आ जाएगी। एन ए माइनस बी, जैसा कि मैंने आपको बताया वेन डायग्राम में, ए माइनस बी का मतलब ये वाला हिस्सा होता है, यानी कि इस ए में से आपको ए इंटरसेक्शन बी हटा देना होता है, तो यही यहाँ पर लिखा हुआ है N A minus N A intersection B. इसी तरह से अगर आपको एन बी माइनस ए करना है, एन बी माइनस ए, तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, बी में से ए इंटरसेक्शन बी हटाना पड़ेगा। ओके, अब अगर आपको इन दोनों का ही यूनियन करना है तो अब आप जानते हो भाई ए माइनस बी और बी माइनस ए, इनमें कुछ कॉमन तो होगा नहीं, है ना। तो ए माइनस बी ये लिखा हुआ है, बी माइनस ए ये लिखा हुआ है। जब आप इनका यूनियन करोगे ना, यानी कि जब आप N A symmetric difference of B निकालोगे तो इन दोनों को सीधा ही ऐड कर दो आप, N A plus N B Minus two times of N A intersection B. यही फॉर्मूला यहाँ पर लिखा हुआ है। ये सब छोटी छोटी थ्योरम्स है जो कि आपको याद होनी चाहिए। फिर तीन सेट्स के लिए N A union B union C, N A plus N B plus N C minus N A intersection B minus N B intersection C minus N C intersection A plus N A intersection B intersection C. बहुत इंपॉर्टेंट है। <coughs> ये डिमॉर्गन्स लॉ है दोनों के दोनों, ठीक है। ये क्या कहलाते हैं? डिमॉर्गन्स लॉ। नाम सुना होगा आपने एनसीईआरटी में, अगर आपने तनिक भी झांका झांकी की है तो डिमॉर्गन्स लॉ। देखिए डिमॉर्गन्स लॉ क्या कहता है, बहुत ही सिंपल सी बात है। एन अगर आपको ए इंटरसेक्शन बी कंप्लीट पर बार कॉम्प्लीमेंट्री निकालना है तो इसका मतलब है N A bar union B bar, सीधी सी बात है। इसी प्रकार से अगर आपको N A bar sorry union B whole bar निकालना है तो it is just N A bar intersection B bar. तो अगर आपको N A bar union B bar दे रखा है तो आप इसको N A intersection B complete bar लिख सकते हो, और N A intersection B complete bar का मतलब है यूनिवर्सल में से ए इंटरसेक्शन बी को घटा दो, यही तो कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब होता है। अगर N A bar intersection B bar दे रखा है तो इसका मतलब डिमॉर्गन्स लॉ से ये एन ए यूनियन बी का कंप्लीट बार दे रखा है, इसका मतलब आपको यूनिवर्सल में से ए यूनियन बी बार को घटा, ए यूनियन बी को घटा देना है। ओके, उसके बाद ये वेरियस अलजेब्रिक ऑपरेशंस हैं बच्चों, इसमें क्या लिखा हुआ है मैं आपको बता देता हूँ शॉर्ट में फटाफट से। <coughs> इसमें ये लिखा हुआ है कि किसी भी सेट का यूनियन आप उसी के साथ करोगे तो आंसर वही सेट आ जाएगा, किसी भी सेट का इंटरसेक्शन आप उसी के साथ करोगे तो आंसर वही सेट आ जाएगा, किसी भी सेट का इंटरसेक्शन यूनियन अगर आप फाइव के साथ करोगे तो आंसर वही सेट आ जाएगा, किसी भी सेट का इंटरसेक्शन अगर आप फाइव के साथ करोगे तो आंसर फाइव ही आ जाएगा। उसके बाद कुछ और प्रॉपर्टीज़ हैं, A intersection B union C जब आप करोगे तो ये हो जाएगा A intersection B union A intersection C. अगर आप A union B intersection C करोगे तो आपके पास हो जाएगा A union B intersection A union C, ठीक है। और इसके अलावा और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज है, जैसे A union B union C है तो इसको आप ब्रैकेट को इधर उधर भी कर सकते हो, ठीक है। ये बहुत छोटी छोटी सी बातें हैं जो कि मैंने आपको बता दी हैं ऑलरेडी। अब हम आएँगे आगे, डिमॉर्गन्स प्रिंसिपल मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। <coughs> Cartesian product of two sets, Cartesian product of two sets पर हम लोग आते हैं। देखिए कोई भी दो सेट्स हैं ए और बी, उनका कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होगा, A cross B. A cross B का मतलब वो सभी ऑर्डर्ड पेयर का सेट है ना, all those ordered pairs A comma B such that जो जिसमें ए जो फर्स्ट एलिमेंट है वो तो ए से बिलोंग करे एंड जो सेकंड एलिमेंट है वो बी से बिलोंग करे।
ये होता है आपका ए क्रॉस बी। अगर मैं यहीं पर बी क्रॉस ए की बात करूं तो क्या फर्क आ जाएगा? बी क्रॉस ए का मतलब हो जाएगा वो सभी elements A comma B ordered pair जिसमें ए तो बिलोंग करे बी से और बी बिलोंग करे ए से, यानी कि जो पहले लिखा हुआ है वो पहले सेट से बिलोंग करना चाहिए, जो बाद में लिखा हुआ है वो बाद वाले सेट से बिलोंग करना चाहिए। सीधी सी बात है, क्लियर है। नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो होते हैं किसी भी, अ, दो सेट्स के कार्टेशियन प्रोडक्ट में वो क्या होते हैं? देखो, अगर मान लो सेट ए में आपके पास नंबर ऑफ एलिमेंट्स एम है, सेट बी में आपके पास नंबर ऑफ एलिमेंट्स एन है, तो आपके पास ए क्रॉस बी में एम क्रॉस एन एलिमेंट्स होंगे। इसको अपन बहुत आराम से देख सकते हैं एग्जाम्पल से। <coughs> भाई सेट ए में अगर मैं एलिमेंट लेता हूं 1 2 3, सेट बी में अगर मैं एलिमेंट लेता हूं पी कॉमा क्यू, ओके, तो ए क्रॉस बी अगर मैं करना चाहूं तो मेरे पास वो सारे ऑर्डर्ड पेयर्स आएंगे जिसमें फर्स्ट एलिमेंट ए से हो, तो यानी कि वन कॉमा पी आएगा, एक वन कॉमा क्यू आएगा, एक टू कॉमा पी आएगा, एक टू कॉमा क्यू आएगा, एक थ्री कॉमा पी आएगा और थ्री कॉमा क्यू आएगा। तो आप देख सकते हो कितने एलिमेंट्स बने, छह एलिमेंट्स आए। इसमें कितने एलिमेंट्स थे? तीन। इसमें कितने एलिमेंट्स थे? दो। तो ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट्स आए? थ्री इंटू टू यानी कि सिक्स। यही यहां पर लिखा हुआ है। अगर सेट ए में एम एलिमेंट्स हैं, सेट बी में एन एलिमेंट्स हैं, तो ए क्रॉस बी में एम क्रॉस एन एलिमेंट्स होंगे। Since A cross B contains all such ordered pairs of type A comma B such that A belongs to A and B belongs to B, that means it includes all possibilities in which the elements of set A can be related with elements of set B. सारी possibilities इसमें आ जाएंगी, बिल्कुल सही बात है। Therefore, A cross B is termed as largest possible relation defined from set A to set B, also known as universal relation from set A to set B. Self understood है, क्योंकि A cross B बनाने के लिए आप सेट A और सेट B के तमाम पॉसिबल ऑर्डर्ड पेयर्स लिखोगे। इसका मतलब A cross B जो होगा, it has got all the possibilities in which the elements of set A can be related with elements of set B. Clear है? <coughs> Now comes relation. Relation क्या होता है? देखिए, अगर सेट ए से सेट बी में कोई रिलेशन बना है तो इसका सीधा सीधा मतलब है कि R is subset or equal to A cross B. ठीक है, ए क्रॉस बी का, अ, सबसेट या उससे बराबर होता है। कौन? आर। क्योंकि ए क्रॉस बी में, जैसा कि मैंने आपको अभी जस्ट बताया, ए क्रॉस बी में ऑल पॉसिबल, ऑल पॉसिबिलिटीज आ जाती है जिसमें सेट ए के एलिमेंट सेट बी से पेयर अप होंगे। ठीक है, तो वो एक रिलेशन बन जाता है, ठीक है, जिसमें सेट ए और सेट बी का किस तमाम पॉसिबल पेयरिंग्स आ जाती हैं। तो आपका जो भी रिलेशन बनेगा ए से बी में, डेफिनेटली वो सबसेट ही होने वाला है ए क्रॉस बी का। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मैं आपको लेकर के बताता हूँ। मान लीजिए मैंने सेट ए लिया, <coughs> one comma two comma three और सेट बी मैंने लिया थ्री कॉमा फोर। ओके, और मैंने सबसे पहले तो ए क्रॉस बी बना लिया, तो आप देख सकते हो वन कॉमा थ्री बनेगा, वन कॉमा फोर बनेगा, देन टू कॉमा थ्री बनेगा, टू कॉमा फोर बनेगा, देन थ्री कॉमा थ्री बनेगा, थ्री कॉमा फोर बनेगा। ओके, अब मैंने बोला एक रिलेशन बनाओ सेट ए से सेट बी में, एक रिलेशन आपको बनाना है <coughs> सेट ए से सेट बी में सच दैट आर के अंदर ऐसे ordered pair x comma y हों such that x is greater than y, sorry x is less than y, ठीक है, x क्या हो, x is less than y हो एंड x तो बिलोंग करे a से एंड y बिलोंग करे b से। <coughs> तो इसका मतलब ये सारे ऑर्डर्ड पेयर्स कहाँ से आएंगे, ये सारे ऑर्डर्ड पेयर्स आएंगे ए क्रॉस बी से। तो ए क्रॉस बी में ऐसे ऑर्डर्ड पेयर चुनने हैं जिसमें y हमेशा x से बड़ा हो। तो कौन कौन होंगे, एक तो वन कॉमा थ्री होगा, इसमें थ्री वन से बड़ा है, एक वन कॉमा फोर होगा, एक टू कॉमा थ्री होगा, एक टू कॉमा फोर भी होगा और लास्ट में होगा थ्री कॉमा फोर। तो आप देखो ये सारे के सारे एलिमेंट्स किसके अंदर आएंगे, आर के अंदर आएंगे। तो ये सब के सब ऑलरेडी ए क्रॉस बी में बैठे हुए थे या नहीं बैठे हुए थे? तो हम ये कह सकते हैं कि जो रिलेशन आर है वो ए क्रॉस बी का सबसेट है। और इक्वालिटी भी हो सकती थी, अगर मैं यहाँ पर इक्वालिटी भी लगा देता तो फिर थ्री क्रॉस थ्री भी शामिल हो जाता, और थ्री क्रॉस थ्री शामिल हो जाता तो फिर आर कंप्लीटली बराबर हो जाता ए क्रॉस बी के। <coughs> क्लियर? तो ये आपके पास रिलेशन की डेफिनेशन हो गई। अगर मैं ये कहता हूं कि वन कॉमा थ्री रिलेशन आर का एलिमेंट है, वन कॉमा थ्री पेयर, तो अपन कहेंगे वन इज रिलेटेड टू थ्री, तो उसको लिखेंगे वन आर थ्री। ठीक है, यहां पर ये लिखा हुआ है। अगर A is related to B है तो मतलब ए आर बी आप लिख सकते हो, इसका मतलब ए प्री इमेज था और बी इमेज था। क्लियर? नेक्स्ट देखिए domain, codomain and range of relation. देखिए पिछले एग्जांपल में मैं आपको समझा देता हूं <coughs> डोमेन क्या होता है, कोडोमेन क्या होता है। रिलेशन आर के अंदर जो भी ऑर्डर्ड पेयर्स आए हैं, रिलेशन आर के अंदर जो भी ऑर्डर्ड पेयर्स आए हैं, उन सभी ऑर्डर्ड पेयर्स में जो फर्स्ट एलिमेंट है, जैसे यहाँ पर वन है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर थ्री है, उन सभी फर्स्ट एलिमेंट्स का जो सेट होगा वो रिलेशन का डोमेन होता है। और जो सभी सेकंड एलिमेंट्स का सेट होगा, थ्री और फोर ही है, ठीक है, वो है रेंज ऑफ रिलेशन। क्या है ये? सेकंड एलिमेंट्स का सेट।
तो अब इधर आइए वापस, relation is collect, sorry, domain of relation is collection of all elements of the first set which are participating in the correspondence, ठीक है। और उसके बाद कोडोमेन क्या होता है, वो तो पूरा सेट बी होता है, जो भी सेट बी आपने यूज किया है। जैसे मैंने पिछले एग्जांपल में सेट बी क्या यूज किया था, आप देखिए सेट बी मैंने यूज किया था थ्री फोर, तो ये पूरा कोडोमेन हो जाएगा। अच्छा, रेंज क्या होगी? रेंज होगी जो भी रिलेशन के अंदर कॉरेस्पॉन्डेंसेस आए हैं, जो भी मैपिंग्स हुई हैं, उन मैपिंग्स में जो सेकंड एलिमेंट्स आए, जो ऑर्डर्ड पेयर में सेकंड एलिमेंट आए हैं, उन सब का सेट, वो है range. Okay, now comes reflexive relation. Types of relation में सबसे पहले है रिफ्लेक्सिव रिलेशन। रिफ्लेक्सिव रिलेशन का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा रिलेशन जिसमें, जैसे अगर आर को मैंने डिफाइन किया सेट ए से सेट ए में, तो फिर आपके पास रिफ्लेक्सिव रिलेशन का मतलब यह है कि एक एलिमेंट खुद ही से कनेक्ट हो रहा हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं, अ, <coughs> रिलेशन को डिफाइन करता हूँ सेट ए से सेट ए में ही, और सेट ए है मेरे पास वन थ्री और फाइव, ठीक है, तो फिर मेरे पास उस रिलेशन में वन कॉमा वन होना चाहिए, थ्री कॉमा थ्री होना चाहिए, फाइव कॉमा फाइव, ये तो मस्ट हैं उस रिलेशन के रिफ्लेक्सिव होने के लिए। वन का वन से जुड़ना, थ्री का थ्री से जुड़ना, फाइव का फाइव से जुड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हाँ, इसके अलावा और कोई एलिमेंट्स भी हो सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, लेकिन ये तीनों तो होने ज़रूरी ही है, ठीक है। X related to X for all X belongs to X, ये होना ज़रूरी है। Every element in set X must be related to itself, ठीक है। आइडेंटिटी रिलेशन में कोई और एलिमेंट नहीं हो सकता, मतलब कोई एलिमेंट खुद से जुड़ा हुआ हो, बस यही पॉसिबिलिटी होनी चाहिए। जैसे मैंने यहां पर बोला रिफ्लेक्सिव में क्या हो सकता है, one comma one, three comma three, five comma five तो होना ही चाहिए, लेकिन साथ में अगर वन कॉमा थ्री भी है तो चल जाएगा काम, बिल्कुल चल जाएगा। लेकिन आइडेंटिटी में वन कॉमा थ्री भी नहीं होना चाहिए, इसमें तो केवल वो एलिमेंट खुद ही से जुड़ना चाहिए। ये डिफरेंस है आइडेंटिटी में और रिफ्लेक्सिव में। इसका मतलब सभी आइडेंटिटी रिलेशंस रिफ्लेक्सिव होते हैं, लेकिन सभी रिफ्लेक्सिव आइडेंटिटी नहीं होते हैं। हाँ, अगर मैं यहां पर देखो वन कॉमा वन ले लेता, थ्री कॉमा थ्री ले लेता, सिर्फ इतना भी ले लेता, तो फिर ये रिफ्लेक्सिव नहीं होता, ना ही ये आइडेंटिटी होता, क्योंकि वन थ्री फाइव से अगर सेट बन रहा है और आपको उसी सेट में रिलेशन बनाना है तो फिर वन वन होना चाहिए, थ्री थ्री होना चाहिए, फाइव फाइव होना ही चाहिए। किन के लिए? दोनों के लिए, आइडेंटिटी के लिए और रिफ्लेक्सिव के लिए भी। रिफ्लेक्सिव और आइडेंटिटी में एक छोटा सा डिफरेंस है कि रिफ्लेक्सिव में कोई और ऑर्डर्ड पेयर भी पॉसिबल है, अलाउड है। <coughs> सिमेट्रिक रिलेशन में तो साफ बात है कि अगर इफ आपको ए रिलेटेड टू बी दिख जाए तो फिर it should imply that B is also related to A. याद रहे इफ लिखा हुआ है, अगर ए रिलेटेड टू बी है तो फिर आप बी रिलेटेड टू ए की तलाश कर सकते हो सिमेट्रिसिटी के लिए, अदरवाइज कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है।
तो नेक्स्ट है बच्चों ट्रांजिटिव रिलेशन। ट्रांजिटिव रिलेशन का मतलब क्या होता है, देखिए अगर A, if A is related to B and B is related to C, तब आप कहेंगे A is related to C. Okay, याद रहे, if A is related to B, B is related to C, then A is related to C को हमें तलाशना है। ठीक है, तो अब इसके ऊपर आधारित कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स देखिए। सभी नल रिलेशन, ये याद रखने स्ट्रिक्टली आपको, नल रिलेशन सिमेट्रिक भी होता है और ट्रांजिटिव भी होता है, बट रिफ्लेक्सिव नहीं होता, क्योंकि नल रिलेशन में कोई ऑर्डर्ड पेयर होता ही नहीं है। अब सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव क्यों है? क्योंकि सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव में कहा जाता है, जैसे सिमेट्रिक में कहा जाता है if A is related to B then B has to be related to A. अब यहाँ तो ए कॉमा बी ही प्रेजेंट नहीं होगा क्योंकि वो तो एम्प्टी है, तो हम बी कॉमा ए की बात ही नहीं करेंगे, इसलिए वो सिमेट्रिक हो जाएगा। For the same reason transitive हो जाएगा, क्योंकि ए कॉमा बी ही नहीं है, बी कॉमा सी ही नहीं है, तो हम ए कॉमा सी की बात कैसे करें। ठीक है, every singleton relation is a transitive relation for the same reason. अगर ए कॉमा बी किसी रिलेशन के अंदर बैठा हुआ है, एक ही ऑर्डर्ड पेयर है, तो ये सिंगलटन हुआ। अब ए कॉमा बी अगर बैठा हुआ है, बी कॉमा सी है ही नहीं, तो फिर हम ए कॉमा सी की बात ही नहीं करेंगे, मतलब कि ट्रांजिटिव तो हो गई होगा। ठीक है, अब ए कॉमा बी बैठा हुआ है लेकिन बी कॉमा ए तो नहीं बैठा, इसलिए सिमेट्रिक नहीं होगा। ठीक है, और अगर ए और बी बराबर हो जाएँगे तो फिर वो आइडेंटिटी में कन्वर्ट हो जाएगा। और अगला पॉइंट देखो, आइडेंटिटी के लिए लिखा हुआ है, identity relations are reflexive, symmetric and transitive. Okay, antisymmetric relation, देखो सिमेट्रिक का एंटी, यानी कि सिमेट्रिक में तो क्या होता है, ए अगर बी से रिलेटेड है बी तो बी ए से रिलेटेड होगा ही होगा। यहां पर अगर ए बी से रिलेटेड है और बी ए से रिलेटेड है तो ए बराबर बी हो जाता है, ये एंटी सिमेट्रिक है। सिमेट्रिक में ए बराबर बी नहीं होता, क्लियर है ना। इक्विवेलेंस रिलेशन में क्या होता है, इक्विवेलेंस रिलेशन का मतलब है एक ऐसा रिलेशन जो सिमेट्रिक भी हो, जो रिफ्लेक्सिव भी हो और जो ट्रांजिटिव भी हो। ओके, इसके बाद आता है inverse of a relation. Inverse of a relation में कुछ भी बात नहीं है। अगर कोई रिलेशन आर है और उसके अंदर ऑर्डर्ड पेयर बैठे हुए मान लो one comma two, one comma three, two comma five and four comma eight, let's say, ठीक है, तो जो इनवर्स रिलेशन होगा, अच्छा आर अगर डिफाइंड हुआ है ए से बी में तो फिर आर इनवर्स डिफाइंड होगा बी से ए में। ओके, तो आर इनवर्स के अंदर क्या हो जाएगा, सब उल्टा पुल्टा हो जाएगा, three comma one, five comma two और एट कॉमा फोर, क्योंकि ये उल्टा बनता है, वो ए से बी में बनेगा तो ये बी से ए में बनता है, तो यानी कि जो आर का डोमेन और रेंज है वो आर इनवर्स के रेंज और डोमेन हो जाते हैं रिस्पेक्टिवली। ओके, वो यहां पर लिखा हुआ है। ओके बच्चों, इसके बाद हम लोग आते हैं एग्जाम्पल्स में। पहला एग्जाम्पल देखो, सेट ए आपको दे रखा है, then find the number of subsets of the set A and also mention the set of all the subsets of A. <coughs> यहां पर क्या लिखा हुआ है, mention the set of all the subsets of A, मतलब पावर सेट की आपको बात करनी है। तो पहले तो आप देखो यहां पर कितने कार्डिनल नंबर है इसका, तीन है, तो नंबर ऑफ सबसेट्स कितना हो जाएगा, नंबर ऑफ सबसेट्स हो जाएगा टू की पावर एन, ठीक है, टू की पावर एन यानी कि टू की पावर थ्री, दैट मीन्स एट। अब वो एट सबसेट्स कौन कौन से, एक तो फाइव है, एक सिंगल एलिमेंट्स को ले लो ए, फिर बी, फिर सी, फिर दो दो को ले लो A comma B, okay, B comma C, C comma A, और लास्ट में आएगा A comma B comma C. इनका जो सेट होगा वो होगा पावर सेट ऑफ ए। तो यहां पर इसने ये बोला है mention the set of all the subsets of A, यानी कि पावर सेट आपको बताना है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेट ए आपको दे रखा है, सेट बी आपको दे रखा है, आपसे ए माइनस बी और बी माइनस ए पूछा है। बिल्कुल थ्योरी से स्टिक होकर चलेंगे। ए माइनस बी का मतलब वो एलिमेंट्स जो केवल सेट ए में प्रेजेंट हो लेकिन सेट बी में ना हो। अभी देखो जो दोनों में प्रेजेंट है ना उन पर मैं गोले लगा रहा हूं, जैसे कि थ्री दोनों में प्रेजेंट है, ये देखो फाइव दोनों में प्रेजेंट है, सेवन दोनों में प्रेजेंट है। बाकी जिन पर गोले नहीं लगे वो इंडिविजुअल उन्हीं सेट्स के एलिमेंट्स हैं। तो अब आप क्लियरली देख सकते हो कि सेट ए में ऐसे कौन से एलिमेंट्स हैं जो सेट बी में नहीं है। वो एलिमेंट्स हैं टू, फोर और सिक्स, वो ए माइनस बी बनाएंगे। शुद्ध ए, शुद्ध बी मतलब बी माइनस ए, यानी कि वो एलिमेंट जो केवल बी में हो लेकिन ए में ना हो, वो कौन है, नाइन, इलेवन और थर्टीन। नेक्स्ट, आर एक ऐसा रिलेशन है जो कि set N of natural numbers पर बना है और इसके अंदर वो ऑर्डर्ड पेयर्स हैं जिनके लिए, मतलब वो ordered pairs x comma y हैं जिन एक्स और वाई के लिए x plus three y equal to twelve होगा और एक्स और वाई दोनों नेचुरल नंबर्स होंगे। ओके, तो देखते जाइए, हमें रिलेशन आर बताना है, हमें डोमेन ऑफ आर बताना है और हमें रेंज ऑफ आर बताना है। तो देखो यहां से x इज इक्वल्स टू आप ट्वेल्व माइनस थ्री वाई लिख सकते हो। ओके, अब आप नेचुरल नंबर y को डालना स्टार्ट करो। Y बराबर वन पर आपके पास x बराबर नाइन आएगा, y बराबर टू पर आपके पास x बराबर सिक्स आएगा, y बराबर थ्री पर आपके पास x बराबर थ्री आएगा, y बराबर फोर पर आपके पास x बराबर जीरो आएगा, y बराबर फाइव पर आपके पास x बराबर माइनस थ्री आएगा। ये भी रिजेक्टेड, ये भी रिजेक्टेड। आगे तो आपको हमेशा नेगेटिव नंबर मिलेगा, तो इसलिए आगे तो नेचुरल नंबर मिलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। और यहाँ पर x बराबर जीरो आया जो कि नेचुरल नंबर नहीं है, इसलिए ये भी रिजेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब आपके पास केवल यही वैल्यूज एप्लीकेबल हैं y की। तो इसका मतलब आपके सेट के अंदर जो, सॉरी, आपके रिलेशन के अंदर जो ऑर्डर्ड पेयर आएंगे वो होंगे nine comma one, एक होगा सिक्स कॉमा टू, एक होगा थ्री कॉमा थ्री। तो यहाँ से अगर आपको डोमेन ऑफ आर निकालना है, डोमेन ऑफ आर, तो डोमेन ऑफ आर हो जाएगा थ्री, सिक्स और नाइन, यानी कि इन सभी ऑर्डर्ड पेयर में जो पहला एलिमेंट है। रेंज ऑफ आर हो जाएगा इन सभी ऑर्डर्ड पेयर में जो सेकंड एलिमेंट है, वन, टू और three. Okay, <coughs> so this is your answer. Next question, prove that relation R on set Z of all integers defined by x comma y belongs to R, R यहाँ पर रियल नहीं है, रिलेशन है, okay, such that x minus y is divisible by n is an equivalence relation on Z। हमें प्रूव करना है कि रिलेशन इक्विवेलेंस होगा। इक्विवेलेंस के लिए बच्चों सबसे पहले जो हमें काम करना है वो ये है कि सबसे पहले हमें रिफ्लेक्सिव प्रूव करना पड़ेगा। हमें क्या प्रूव करना पड़ेगा? हमें रिफ्लेक्सिव प्रूव करना पड़ेगा। कैसे प्रूव करेंगे हम रिफ्लेक्सिव को, आइए देखते हैं। रिफ्लेक्सिव के लिए हम मान लेते हैं कि एक एलिमेंट ए है जो कि Z से बिलोंग कर रहा है, ठीक है, और अगर ये इसी से रिलेट होना है तो a माइनस ए कितना आ रहा है, ज़ीरो। क्या आप इसको पलटकर ऐसे लिख सकते हो, a minus a upon n equal to zero. इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि x minus y is divisible by n, यानी कि a minus a is divisible by n। तो इसका मतलब हम क्लियर कट कह सकते हैं a is related to a। तो इसका मतलब yes it's reflexive. Is it okay? बिल्कुल थ्योरी से स्टिक होकर के चलेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सेकंड वन इज, अब हम सिमेट्रिसिटी के बारे में बात करेंगे, सिमेट्रिक है या नहीं, आइए इसकी भी चर्चा कर लें। सिमेट्रिक के लिए हम क्या करेंगे, देखिए हम मान लेंगे कि A is related to B। अगर A B से रिलेटेड है तो मतलब A minus B upon N करने पर एक इंटीजर P आया होगा, P belongs to Z। तो अगर A minus B upon N करने पर P आया है तो B minus A upon N करने पर माइनस P आएगा। अगर P इंटीजर है तो माइनस P भी इंटीजर होगा। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि B minus A is divisible by N. That means we can say yes B is related to A. तो जब A B से रिलेटेड है तो B A से रिलेटेड है, इंप्लाइज रिलेशन सिमेट्रिक भी है। ओके, रिफ्लेक्सिव हो गया, सिमेट्रिक हो गया। अब हम चलेंगे ट्रांजिटिव की तरफ। थर्ड नंबर पर अगर हमने ट्रांजिटिव भी इसे प्रूव कर दिया तो इसका मतलब यस ये रिलेशन पूरी तरह से इक्विवेलेंस कहलाने का हकदार होगा।
ट्रांजिटिव के लिए हम क्या करेंगे, आइए देखिए। ट्रांजिटिव के लिए मैं मान लेता हूं कि ए जो है वो बी से रिलेटेड है और बी जो है वो सी से रिलेटेड है। अगर ए बी से रिलेटेड है तो a minus B upon N करने पर एक इंटीजर आएगा। अगर बी सी से रिलेटेड है तो b minus C upon N करने पर एक और इंटीजर आना चाहिए। ठीक है, यहां से आप देखिए ए माइनस बी को हम लिख सकते हैं एन टाइम्स ऑफ पी के बराबर, बी माइनस सी को हम लिख सकते हैं एन टाइम्स ऑफ क्यू के बराबर। अब हमें रिश्ता ए और सी के बीच में लाना है तो बी को रास्ते से हटाना होगा। हटाने के लिए आप इसको ऐड कर दीजिए तो A minus C should be equal to N times of P plus Q. अगर पी एक इंटीजर था, अगर क्यू एक इंटीजर था तो पी प्लस क्यू भी एक इंटीजर ही होगा। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं A minus C upon N करने पर हमारे पास आ रहा है P plus Q which is another integer. That means yes A minus C is divisible by N, और अगर ये डिविजिबल बाय एन है तो इसका मतलब है A is related to C। इसका मतलब आपका रिलेशन ट्रांजिटिव भी होगा। तो इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव भी था, ये सिमेट्रिक भी था और ये ट्रांजिटिव भी था, तो इसका मतलब ये इक्विवेलेंस हो गया। ओके, नेक्स्ट देखिए <coughs> रिलेशन आर, जिसके अंदर ये ऑर्डर्ड पेयर्स आपको दिख रहे होंगे। ओके, ये सारे ऑर्डर्ड पेयर्स हैं one comma one, two comma two, three comma three, one two two three one three on the set A, one two three, इस पर डेवलप हुआ है। तो ये रिफ्लेक्सिव है but not symmetric, reflexive but not transitive, symmetric and transitive, या नाइदर सिमेट्रिक नॉर ट्रांजिटिव। इसके बारे में हमें बात करनी है। देखिए अगर ये रिफ्लेक्सिव होना है तो one comma one, two comma two, three comma three होना जरूरी था, तो ये रिफ्लेक्सिव तो है भाई साहब, ठीक है, इसमें तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, रिफ्लेक्सिव तो ये है। अच्छा आप देखो वन कॉमा टू है लेकिन टू कॉमा वन नहीं है, वन कॉमा थ्री है लेकिन थ्री कॉमा वन नहीं है, ये दोनों गायब हैं। इसका मतलब ये सिमेट्रिक नहीं है। सिमेट्रिक नहीं है मतलब सिमेट्रिक पर बार लगा देता हूं। ओके, अच्छा दूसरा देखो वन कॉमा टू है, टू कॉमा थ्री और वन कॉमा थ्री भी है, इसका मतलब ये ट्रांजिटिव तो है, करेक्ट। तो ये रिफ्लेक्सिव है और ये ट्रांजिटिव है। पहला ऑप्शन देखो रिफ्लेक्सिव बट नॉट सिमेट्रिक, ये सही ऑप्शन लग रहा है मुझे। रिफ्लेक्सिव बट नॉट ट्रांजिटिव ये गलत है, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव ये भी गलत है, नाइदर सिमेट्रिक नॉर ट्रांजिटिव ये भी गलत है, तो सही आंसर ए होगा। क्लियर है? <coughs> नेक्स्ट, ये भी Pyq है। पी आपको दे रखा है sine theta minus cos theta is equal to root two cos theta, and Q आपको दे रखा है sine theta plus cos theta equals to root two sine theta, ठीक है। Then इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? ए आई ट्रिपल ई में आया हुआ क्वेश्चन है, क्वेश्चन बहुत फेमस है, देखा होगा आपने। इसमें कैसे करना है देखो, पी सेट को मैं सॉल्व कर रहा हूं पहले, पी सेट को। तो साइन थीटा इक्वल्स टू हो जाएगा root two plus one into cos theta. Okay, तो यहां से ये हो जाएगा tan theta is equal to root two plus one. Okay, अब मैं सेट क्यू को सॉल्व कर रहा हूं। <coughs> यहां से देखिए cos theta is equal to हो गया साइन थीटा कॉमन और ये बगल में आ गया root two minus one. That means tan theta equal to आ गया one upon root two minus one, which after rationalization, after rationalization will give you root two plus one. That means दोनों की वैल्यू सेम आ रही हैं तो दोनों ही सेट्स बराबर होने चाहिए, तो P बराबर Q should be your answer. अगला क्वेश्चन फिर से JEE Main का, आराम से देखिए। Minimum number of elements that must be added to the relation are, ये एक रिलेशन है जिसमें ये ऑर्डर्ड पेयर्स हैं, इसमें ऐसे कितने ऑर्डर्ड पेयर्स और जोड़े जाएं कि ये एक इक्विवेलेंस रिलेशन बन जाए। अब इक्विवेलेंस रिलेशन बनने के लिए सबसे पहले तो उसका रिफ्लेक्सिव होना ज़रूरी है, फिर उसका सिमेट्रिक होना ज़रूरी है, और फिर उसका ट्रांजिटिव होना ज़रूरी है। ओके, ये तीनों बातें होनी चाहिए। अब अगर मुझे रिफ्लेक्सिव इसको लाना है तो मुझे इसमें ए कॉमा ए लाना होगा, मुझे इसमें बी कॉमा बी लाना होगा, मुझे इसमें सी कॉमा सी लाना होगा, मुझे इसमें डी कॉमा डी भी लाना होगा। क्लियर है? ये चार तो आ गए। तो रिफ्लेक्सिव के लिए मुझे कितने चाहिए? मुझे चार ऑर्डर्ड पेयर चाहिए। ओके, आगे बढ़ो। सिमेट्रिक के लिए कितने चाहिए? अगर ए कॉमा बी है तो बी कॉमा ए भी होना चाहिए, अगर बी कॉमा सी है तो सी कॉमा बी भी होना चाहिए, अगर बी कॉमा डी है तो डी कॉमा बी भी होना चाहिए। ओके, तो सिमेट्रिक करने के लिए मुझे तीन एलिमेंट्स और चाहिए। ट्रांजिटिव के लिए देखो ए कॉमा बी है, बी कॉमा सी है तो ए कॉमा सी होना चाहिए, ए कॉमा बी है, बी कॉमा डी है तो ए कॉमा डी होना चाहिए। <coughs> उसके बाद ए कॉमा सी है तो सी कॉमा ए भी होना चाहिए, ए कॉमा डी है तो डी कॉमा ए भी होना चाहिए। करेक्ट। उसके बाद देखो सी कॉमा ए आया, ए कॉमा डी आया, तो ट्रांजिटिव होने के लिए सी कॉमा डी भी होना चाहिए, और सी कॉमा डी है तो फिर डी कॉमा सी भी होना चाहिए सिमेट्रिक होने के लिए। तो टोटल यहां पर कितने आ गए? चार और दो छह, तो यानी कि टोटल आपके पास होने चाहिए thirteen elements. Okay, thirteen ordered pair have to be added to make this given relation an equivalence relation.
Next question, R be a relation from the set 1 to 60 to itself such that R equal to A comma B. B is equal to PQ. Make it very clear in your mind that B is equal to P comma Q or P comma Q is greater than or equal to 3 and all are prime numbers. A पर तो कोई रिस्ट्रिक्शन ही नहीं है, A तो 1 से लेकर 60 तक कितनी भी वैल्यू ले सकता है, ये A का एरिया है। B पर रिस्ट्रिक्शन है, B PQ के बराबर है और B को 1 से 60 के बीच में रहना है और B is multiplication of two numbers P and Q, where P and Q both are prime numbers greater than or equal to 3. सबसे पहले तो 3 से बड़े सारे प्राइम नंबर्स लिख लो, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59। ये सारे प्राइम नंबर्स हैं जो कि 1 से 60 के बीच में बैठे हैं और जो 3 से बड़े या बराबर है। अब अगर मैं b equal to P Q लेता हूं तो ध्यान से सुनना आप, अगर मैं 3 का मल्टीप्लिकेशन 3 से ही कर दूं, 3 का मल्टीप्लिकेशन 3 से ही कर दूं तो मैं 1 से 60 के बीच में ही रहूंगा, मतलब b की वैल्यू 1 से 60 के बीच में रहेगी। 3 का मल्टीप्लिकेशन 5 से कर दूं 15 रहेगा, ये भी एडमिटेड। 3 इंटू सेवन भी एडमिटेड, 3 इंटू इलेवन भी एडमिटेड, 3 इंटू थर्टीन भी एडमिटेड, 3 इंटू सेवनटीन भी एडमिटेड एंड 3 इंटू नाइनटीन भी एडमिटेड। ये कितनी वैल्यूज हो गई? 7 वैल्यूज हो गई जो कि आपका b ले सकता है। ठीक है, जब मैंने p को 3 पर फिक्स किया हुआ है और q को मैं 3 से लेकर के 19 तक नचा सकता हूं। ओके, इसके बाद देखो 5 से स्टार्ट होने वाले लेते हैं, तो 5 को 5 से मल्टीप्लाई करोगे तो 25 आएगा, एडमिटेड है 1 से 60 के बीच में है। फिर 5 इंटू सेवन करोगे 35 आएगा, फिर 5 इंटू इलेवन करोगे 55 आएगा। यहाँ पर ये 3 मिल गए। उसके बाद आप 7 को लो, तो 7 इंटू सेवन करोगे 49 आएगा, बस यही एक आएगा क्योंकि इसके अलावा 7 इंटू इलेवन करने पर तो आप 60 से बियॉन्ड चले जाओगे। तो 7 यहाँ, 3 यहाँ, 10, 10 और 1 यहाँ, 11। तो 11 पॉसिबिलिटीज बी के पास है। ए के पास 60 पॉसिबिलिटीज हैं, तो ए के पास हैं 60 पॉसिबिलिटीज और बी के पास हैं 11 पॉसिबिलिटीज। तो आपके पास जो पॉसिबल एलिमेंट्स आएंगे आर के अंदर वो आएंगे 60 इंटू इलेवन करने पर, that means 660 possibilities are there, क्योंकि आर के अंदर तो ऑर्डर्ड पेयर ही आते हैं। क्लियर है? तो 660 इज योर आंसर।
That was all for set and relation. इसके बाद अपन लोग आगे बढ़ेंगे अगले टॉपिक के साथ, मैथमेटिकल रीजनिंग, जो कि सेम सीरीज में चलता रहेगा। ओके, तो बच्चों हम लोग JEE Main topics कर रहे थे और JEE Main topics में हम लोग सेट एंड रिलेशन पढ़ चुके हैं। अब जो नेक्स्ट टॉपिक अपन ले रहे हैं वो है हमारे पास मैथमेटिकल रीजनिंग। मैथमेटिकल रीजनिंग के बारे में आप जानते ही हो कि इसमें से एक क्वेश्चन तो आता ही आता है JEE Main के अंदर, और आजकल कुछ अच्छे लेवल का भी आने लगा है, और लेकिन इसके बेसिक रूल्स, बेसिक थ्योरी वही की वही है, वही आपको याद करनी है और उसी हिसाब से आपका चैप्टर का हर एक क्वेश्चन आप डील कर सकते हो। तो मैं आपके सामने यहाँ पर थ्योरी से स्टार्ट करते हुए और फिर अपन थोड़े बहुत क्वेश्चंस लेकर के इस चैप्टर को फिनिश करने की कोशिश करेंगे। तो मैथमेटिकल रीजनिंग में सबसे पहले हम बात करेंगे बच्चों स्टेटमेंट्स की, है ना। मैथमेटिकली स्टेटमेंट क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। कोई भी सेंटेंस मैथमेटिकली एक्सेप्टेड स्टेटमेंट तब बनता है जब वो या तो पूरी तरह से सही हो या पूरी तरह से गलत हो। Okay, either it should be completely true और it should be completely false. जैसे कि अगर मैं बोलूँ कि two plus two equal to ten है तो ये कंप्लीटली फॉल्स है, तो ये सेंटेंस होगा, ये स्टेटमेंट होगी। क्लियर बात है। उसके बाद अब स्टेटमेंट में भी कंपाउंड स्टेटमेंट्स आ जाती है, यानी कि जब एक या एक से ज़्यादा स्टेटमेंट्स को आप मिक्स कर देते हो तो फिर कंपाउंड स्टेटमेंट्स हो जाती हैं। मिक्स करने के लिए, कनेक्ट करने के लिए आपको कनेक्टिव्स की ज़रूरत पड़ती है। तो दो तरह के मेजर कनेक्टिव्स यहाँ पर होते हैं, एक तो होता है और, है ना, एक तो होता है और, और एक होता है एंड। ये दो मेजर कनेक्टिव्स होते हैं। और का जो सिंबल होता है वो वी होता है और एंड का जो सिंबल होता है वो उल्टा वी होता है। ठीक है, ये दोनों बातें बहुत ही कॉमन सी बातें हैं। अब अपन आगे बढ़ते हैं। इससे पहले और और एंड में हम आगे बढ़ें, हम बात करेंगे ट्रुथ टेबल की। ओके, तो देखिए ट्रुथ टेबल, ट्रुथ टेबल क्या होती है बच्चों? ट्रुथ टेबल का मतलब है एक ऐसी टेबल जो आपकी स्टेटमेंट की, आपके कंपाउंड स्टेटमेंट्स की हमेशा ट्रू वैल्यूज बताए। अगर वो फॉल्स है तो फॉल्स बताए, अगर वो ट्रू है तो ट्रू बताए। ट्रुथ टेबल में नंबर ऑफ रोज होते हैं, नंबर ऑफ कॉलम्स होते हैं। अगर आपके पास एक ही स्टेटमेंट है तो आपके पास जो रोज की संख्या होगी वो दो होंगी। अगर आपके पास दो स्टेटमेंट्स हैं तो आपके पास जो रोज की संख्या होंगी वो चार होंगी। रो वन है ना, यहाँ रो टू, फिर रो थ्री और फिर रो फोर। बेसिकली टू की power n is the formula for number of rows where n is the number of simple statements. Okay, very easy. उसके बाद मैं आपको बता दूं, जब आप ट्रुथ टेबल लिख रहे होते हो तो आप पहले ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स से स्टार्ट करें, अगर आप दो के लिए लिख रहे हो तो, है ना, यहाँ पर पी रहेगा, यहाँ पर क्यू रहेगा, उसके बाद ऑल्टरनेट ट्रू फॉल्स रहेगा। ठीक है, ऐसा जरूरी नहीं कि आप इसी तरीके से चलो, लेकिन मैं तो इसी तरीके से चलता हूँ और स्टूडेंट्स को भी इसी तरीके से चल, चलाता हूँ। इससे क्या होता है, एक, एक डायरेक्शन पकड़ के आप चलोगे तो ज़्यादा आसान रहेगा। ओके, अच्छा, उसके बाद अगर आपके पास तीन स्टेटमेंट्स हो जाएंगे तो आठ रोज आने वाली हैं, तो वही प्रोबेबिलिटी का फंडा, चार बार ट्रू लिख दो, फिर चार बार फॉल्स लिख दो।
फिर दो बार ट्रू लिख दो, फिर दो बार फॉल्स लिख दो, दो बार ट्रू लिख दो, दो बार फॉल्स लिख दो, फिर alternate true false, alternate true false, alternate true false, इस तरीके से आपको लिखना है। तो this should be the way, clear है? तो ये आपको आना चाहिए। इसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं। Next is negation of a statement. किसी भी स्टेटमेंट को खारिज कर देना, नकार देना, उसका नेगेशन कहलाता है। नेगेशन का जो सिंबल होता है वो ये होता है। किसी स्टेटमेंट का नेगेशन यानी कि नेगेशन ऑफ पी, इस तरीके से अपन उसको डिनोट करते हैं। जैसे अगर मैंने बोला ग्रास इज ग्रीन, ये स्टेटमेंट नंबर पी है, स्टेटमेंट नंबर पी है, अ, grass is green, <coughs> grass is green, तो इसका नेगेशन क्या हो जाएगा? ग्रास इज नॉट ग्रीन, ठीक है, ग्रास इज नॉट ग्रीन। तो ये जो नेगेटिव तरह के वर्ड्स लग जाते हैं ना, जो आपके सेंटेंस को पूरी तरह से बदल के रख देते हैं, ये यूज होते हैं इसमें। तो ये आपके स्टेटमेंट को नेगेट करने के काम में आते हैं। नेगेशन की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे कि अगर आप किसी स्टेटमेंट का नेगेशन करें और फिर उसका फिर से नेगेशन कर दें, जैसे ग्रास इज नॉट ग्रीन का मैं फिर से नेगेशन कर दूं तो आंसर आएगा ग्रास इज ग्रीन। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि negation of negation P is nothing but P, है ना। तो एक इंपॉर्टेंट बात आपको पता पड़ गई कि negation of negation P is actually P, very important, ठीक है। अब बात करते हैं कंपाउंड स्टेटमेंट्स की। कंपाउंड स्टेटमेंट्स का मतलब होता है जिसमें एक ऐसी स्टेटमेंट जिसमें दो या दो से ज्यादा स्टेटमेंट्स, अ, कंबाइंड हो रखी हों। इनको कनेक्ट करने के लिए हम दो तरह के मेजर तौर पर कनेक्टिव्स का इस्तेमाल करते हैं, एक तो होता है एंड और एक होता है और। इसके बाद अपन आते हैं एंड स्टेटमेंट पे। देखो एंड स्टेटमेंट में बेसिक रूल्स होते हैं, आपको इस पूरे चैप्टर में ट्रुथ टेबल के रूल्स याद रखने हैं, बिल्कुल वैसे के वैसे याद रखने हैं जैसे कि जैसे कि मैं आपको बताऊंगा। अपनी तरफ से दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना आपको, ध्यान से सुनते जाइए। एंड में क्या होता है, एंड स्टेटमेंट में आपके पास ट्रू केवल तब होता है जब दोनों ही स्टेटमेंट्स आपके पास कंपोनेंट स्टेटमेंट्स जो होती हैं वो दोनों ही ट्रू हो। अगर एक भी फॉल्स हो गई तो फिर पूरा स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा। इसी तरीके से अगर मैं और की बात करूं तो और में एकदम उल्टा रूल है। और में क्या होता है, अगर एक भी ट्रू है तो फिर वो ट्रू है, ठीक है, एक भी ट्रू है तो वो ट्रू है। तो मतलब इन तीनों में तो ट्रू आ जाएगा, क्योंकि यहाँ दो ट्रू है, यहाँ एक ट्रू है, यहाँ एक ट्रू है, लेकिन यहाँ तो दोनों ही फॉल्स हैं, तो फिर ये फॉल्स हो जाएगा। क्लियर है? इसके बाद अपन बात करते हैं नेगेशन ऑफ कंपाउंड स्टेटमेंट्स की। तो दो बेसिक रूल्स होते हैं। क्या है वो बेसिक रूल्स? कि अगर नेगेशन ऑफ पी और क्यू है तो it would be equal to negation of P and negation of Q, और negation of P and Q है तो it would, it would be equal to negation of P और नेगेशन ऑफ क्यू। इसको ट्रुथ टेबल से आप बहुत इजीली सीख सकते हो। जैसे कि अगर मैं पी लिखूं true true false false, Q लिखूं क्यू लिखूं ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स, फिर मैं लिखूं पी और क्यू तो हो जाएगा ट्रू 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 फॉल्स, फिर मैं लिखूं नेगेशन ऑफ पी और क्यू तो ये हो जाएगा फॉल्स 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 और ट्रू। ये तो आ गया नेगेशन ऑफ पी और क्यू। अब अपन बात करेंगे नेगेशन पी की। नेगेशन पी यानी कि अगर ये दोनों ट्रू थे शुरुआत में तो अब ये फॉल्स हो जाएंगे, फिर ये नीचे ट्रू आ जाएगा। ओके, फिर नेगेशन क्यू की बात करते हैं तो फॉल्स ट्रू फॉल्स ट्रू। फिर negation P and negation Q की बात करेंगे, एंड लग रहा है तो फॉल्स फॉल्स, एक भी फॉल्स है तो फिर फॉल्स ही है, और यहाँ पर ट्रू। अब आप देखो ये दोनों एग्जैक्टली सेम हो गए। तो इस तरीके से ट्रुथ टेबल के रूल्स आपके काम कर जाते हैं। उसके बाद नेगेशन ऑफ नेगेशन पी तो पी ही होता है, ये अपन पहले ही बात कर चुके हैं। इसके बाद अपन आते हैं आगे कंडीशनल स्टेटमेंट्स और इंप्लीकेशंस। कंडीशनल स्टेटमेंट का मतलब क्या है, ध्यान से सुनिए। कंडीशनल स्टेटमेंट का मतलब इस तरह की स्टेटमेंट, इफ पी देन क्यू, तब ये कंडीशनल स्टेटमेंट कहलाती है। इसको मैथमेटिकली ऐसे लिखा जाता है पी इंप्लाइज क्यू। इसमें खास बात होती है इसकी ट्रुथ टेबल में, वो खास बात क्या होती है कि ये तभी फॉल्स होती है जब पहली स्टेटमेंट तो ट्रू हो और दूसरी स्टेटमेंट फॉल्स हो, उसके अलावा हमेशा ये ट्रू ही रहती है। ये बात ध्यान रखना, ये तभी और तभी फॉल्स होती है जब पी तो हो ट्रू और क्यू हो फॉल्स। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं इससे जुड़े हुई कुछ और स्टेटमेंट्स की, जैसे इसका नेगेशन क्या होता है। पहले तो मैं आपको बता दूं, पी इंप्लाइज क्यू मैथमेटिकली बराबर होता है नेगेशन पी और क्यू के। ये बात आप ध्यान रखेंगे, JEE Main ने 2019 से 22 में कई बार इसको यूज करके क्वेश्चंस पूछ लिए हैं। पी इंप्लाइज क्यू का मैथमेटिकल मतलब है नेगेशन ऑफ पी और क्यू। तो इसका नेगेशन कितना हो जाएगा फिर, अगर मैं इसका नेगेशन कर दूंगा, negation of P implies Q कर दूंगा, तो इसका नेगेशन हो जाएगा, यानी कि नेगेशन ऑफ नेगेशन पी और क्यू हो जाएगा, जिसका मतलब है negation of negation P and negation Q, यानी कि P and negation Q. This will be your result, जो कि यहां पर लिखा हुआ है, इसको नेगेशन कहते हैं। अगर आपसे इसी का कॉन्ट्रा पॉजिटिव पूछ लिया जाए तो याद रखिए P इंप्लाइज Q का कॉन्ट्रा पॉजिटिव होता है negation of Q implies negation of P। ठीक है, अगर आपसे इसका कन्वर्स पूछ लिया जाए तो याद रखें P इंप्लाइज Q का कन्वर्स होता है Q इंप्लाइज P। अगर आपसे इसका इन्वर्स पूछ लिया जाए तो वो होता है negation P implies negation Q, ये इसका इन्वर्स होता है। ये बातें आप ध्यान रखेंगे। ओके, इसके बाद आगे बात करते हैं बाय कंडीशनल स्टेटमेंट्स। बाय कंडीशनल स्टेटमेंट्स का मतलब क्या होता है, सुनिए। बाय कंडीशनल स्टेटमेंट्स का मतलब है ऐसी स्टेटमेंट जो, जो इस तरीके से बोली जाए, P if and only if Q. इसको लिखने का तरीका है P biconditional Q, double arrow होते हैं, डबल हेडेड एरो होते हैं। इसमें ट्रुथ टेबल का रूल क्या होता है कि अगर दोनों की वैल्यू सेम होना तभी ट्रू है, यानी दोनों ट्रू हो या दोनों फॉल्स हो, वैल्यूज दोनों स्टेटमेंट्स की सेम होनी चाहिए तभी ट्रू होगा, अदरवाइज नहीं होगा, ठीक है, अदरवाइज वो फॉल्स होगा। इसमें एक रूल ये होता है जो कि ब-, बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखें आप इसको, negation of P biconditional Q is P and negation Q और नेगेशन पी एंड क्यू। ये प्रॉपर्टीज याद रखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कई बार इन प्रॉपर्टीज़ को अप्लाई करने से आप ट्रुथ टेबल से सॉल्व करने से बच जाते हो, क्योंकि ट्रुथ टेबल कई बार तो बहुत ईजिली आपको आंसर दे देती है, लेकिन कई बार ट्रुथ टेबल आपको आपके टाइम को वेस्ट कर देती है। तो इसीलिए प्रॉपर्टीज़ आपको याद रखना ज़रूरी है। ये मैं आगे आपको बताऊंगा क्वेश्चंस में किस तरीके से प्रॉपर्टीज़ काम करती हैं। Okay, tautology and fallacy. Tautology का मतलब है जिसमें एंड रिजल्ट सभी का ट्रू हो, ठीक है, कि एक ऐसी कंडीशनल स्टेटमेंट, सॉरी, एक ऐसी कंपाउंड स्टेटमेंट जिसमें एंड रिजल्ट हमेशा ट्रू हो वो टॉटोलॉजी, जिसमें एंड रिजल्ट हमेशा फॉल्स हो वो फॉलेसी। जैसे कि अगर मैं बात करूं पी की तो ये ट्रू फॉल्स हो जाएगा, दो पॉसिबिलिटीज हैं। नेगेशन पी करूंगा तो ट्रू के केस में फॉल्स और फॉल्स के केस में ट्रू हो जाएगा। अगर मैं इन दोनों के ऊपर और ऑपरेशन लगा दूं तो ट्रू और फॉल्स ट्रू होगा और फॉल्स और ट्रू भी ट्रू होगा, तो ये हो गई टॉटोलॉजी। अगर मैं इसी में एंड ऑपरेशन लगा दूं तो ये हो जाएगा फॉलेसी। ओके, जैसे कि मैं यहां पर लगा के बताता हूं आपको, अगर मैं इसी में पी एंड नेगेशन पी निकालता तो ये फॉल्स हो जाता, और फॉल्स के केस में इसको फॉलेसी बोलते हैं, और फॉलेसी का एक और नाम होता है वो है कॉन्ट्राडिक्शन, जो कि आप याद रखेंगे। इसके बाद है एल्जेब्रा ऑफ स्टेटमेंट्स। यहाँ पर कुछ रूल्स लिखवाए जा रहे हैं जो कि आपको याद रखने हैं। सेट्स को अगर आपको दिमाग में रख रखा है आपने सेट्स को, तो ये आप बहुत इजीली याद रखते हो। आप बस, आप बस मनी मन ये याद रखो कि यूनियन को हम और कहेंगे और इंटरसेक्शन को हम एंड कहेंगे, ठीक है ना, ये बात आप ध्यान रखेंगे। देखिए पी और P is P, P and P is P, बिल्कुल दिमाग में आप सेट्स चलाते जाइए, P union P is P, P intersection P is P. उसके बाद ये वाली प्रॉपर्टी, ये भी सेट की दुनिया से आती है, ठीक है, एसोसिएटिव लॉ कहते हैं इसे। Commutative law, P union Q, Q union P के बराबर। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज में कोई दिक्कत नहीं, ये, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी काम आएगा, इस पर बेस्ड काफ़ी क्वेश्चंस JEE Main ने पूछे हैं, शायद इसलिए पूछे हैं क्योंकि ये थोड़ा सा हेक्टिक है लगाने में। पी एंड क्यू और आर, पी एंड क्यू और पी एंड आर, इसी तरह से सेकंड प्रॉपर्टी भी आप देख सकते हो। आइडेंटिटी लॉज में देखिए, अब ये थोड़े से इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये थोड़े से इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा, बाकी सारी चीजें आपको समझ में आ जाएंगी, बस समझते जाओ आप आराम से।
अगर आप किसी भी स्टेटमेंट का टॉटोलॉजी के साथ और करोगे तो आंसर टॉटोलॉजी आएगा। ये कैसे आ रहा है मैं आपको सिखा देता हूं, ध्यान से सुनिए भाई। P के पास चॉइस क्या है, या तो ये ट्रू हो जाए या ये फॉल्स हो जाए। अगर ये ट्रू होती है तो ट्रू और ट्रू कितना आएगा, ट्रू ही आएगा। और अगर ये फॉल्स होती है तो फॉल्स और ट्रू भी कितना आएगा, ट्रू ही आएगा। यानी कि दोनों ही केसेस में आंसर ट्रू है, तो इसलिए इसका आंसर ट्रू है। यही बात अगर मैं दूसरे केस में करूं कि भाई P एंड टॉटोलॉजी, तो ये हमेशा P होता है। अब ये कैसे होता है, इसको ध्यान से सीखिए। अगर मैं P को ट्रू ले लूं तो true and true will be true, अगर मैं फॉल्स ले लूं तो false and true will be false. इसका मतलब दोनों ही सूरतों में आंसर वो आता है जो P की वैल्यू होती है, तो इसीलिए आंसर क्या आएगा, P। सिमिलरली ये दोनों प्रॉपर्टीज भी इसी तरीके से डन हो जाएंगी, और सिमिलरली सिक्स वाली प्रॉपर्टी भी आप इसी तरीके से देख सकते हो। ठीक है, इन्वॉल्यूशन लॉ अपन पढ़ ही चुके हैं, negation of negation P is P, और डीमॉर्गन्स लॉ सेट्स में अपन जानते ही हैं, वही की वही प्रॉपर्टी सीधी यहाँ पर लग जाती है। नेगेशन ऑफ पी और Q is negation of P and negation of Q, and similarly negation of P and Q is negation of P और नेगेशन क्यू। ओके, अब अपन आते हैं क्वेश्चंस पे। नाउ कम्स द क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन देखिए, negation, negation of the statement पूछा है आपसे। ठीक है, तो इसको अपन ट्रुथ टेबल से नहीं प्रॉपर्टी से उड़ाएंगे। देखो नेगेशन पूछा है किसका, नेगेशन P और Q and negation P and negation Q का, यह है। ओके, तो आप क्या करेंगे, अब एक एक करके आराम से प्रॉपर्टी लगा के सॉल्व करेंगे। तो negation of negation P and negation Q हो जाएगा, ये फर्स्ट ब्रैकेट, फिर यहां साइन घूमेगा, फिर नेगेशन ऑफ नेगेशन P हो जाएगा और नेगेशन ऑफ नेगेशन Q हो जाएगा। ओके, तो ये हो जाएगा P एंड नेगेशन Q और P और Q। ये आपका आंसर होना चाहिए। अब आप देख लीजिए कहां पर बैठा हुआ है, ये बैठा हुआ है आपके बी ऑप्शन में। So B is the correct answer. तो प्रॉपर्टी से बहुत इजीली काम हो जाता है। कौन सी प्रॉपर्टी लगाई यहां पर मैंने, प्रॉपर्टी लगी है ए एंड बी के नेगेशन की, which is negation of A और नेगेशन ऑफ बी। क्लियर है? इसके बाद आइए अगले क्वेश्चन पर। यहां पर हमें नेगेशन पूछा है इस स्टेटमेंट का। आइए बिल्कुल वैसे ही सॉल्व करने की कोशिश करें। अब आप मानो आपके पास ए और बी है और आपसे इसका नेगेशन पूछ लिया, तो आप कैसे करोगे, negation of A and negation of B, यही प्रॉपर्टी लगाओगे। तो वही मैं यहां पर लगा रहा हूं। नेगेशन पूछा है मुझसे किसका, P एंड क्यू और क्यू और नेगेशन आर का।
तो जब आप इसमें प्रॉपर्टी लगाओगे तो negation of P and Q अलग हो जाएगा एंड नेगेशन ऑफ क्यू और नेगेशन आर अलग हो जाएगा। ओके, तो ये हो जाएगा नेगेशन ऑफ पी और negation of Q and negation of Q and R. अब आप देख लीजिए कौन से ऑप्शन में बैठा हुआ है, यह बैठा हुआ है आपके सी ऑप्शन में, तो C is the correct answer. Okay, next question देखिए, statement P and Q biconditional negation P is a, ये क्या होगी? क्या ये टॉटोलॉजी होगी, क्या ये कॉन्ट्रडिक्शन होगा, क्या ये नाइदर टॉटोलॉजी नॉर कॉन्ट्रडिक्शन होगा, या ये नन ऑफ दीज है? आइए सॉल्व करते हैं, चेक करते हैं। देखिए P Q, P and Q, फिर नेगेशन पी, और फिर बनाएंगे हम P and Q biconditional of negation P को। ये ट्रुथ टेबल से हम करेंगे इस क्वेश्चन को, बहुत इजीली सॉल्व हो जाएगा। आइए देखते हैं। तो देखिए पी में हम लिखेंगे true true false false. Okay, फिर क्यू में आप आ जाओगे तो आप लिखोगे true false true false. P and Q में आप लिखोगे true false false false. Negation of P में आप लिखोगे फॉल्स फॉल्स ट्रू ट्रू। इसके बाद इन दोनों पर करना है बाय कंडीशनल। बाय कंडीशनल में मैंने आपको बताया था यदि दोनों वैल्यूज सेम हो तो ही ट्रू आएगा, अदरवाइज फॉल्स आएगा। तो यहां पर अगर हम बात करें, यहां पर अगर हम बात करें तो एक तो यहां पर ट्रू आएगा, ठीक है, बाकी हर जगह फॉल्स ही आने वाला है। तो यानी कि ये ना तो टॉटोलॉजी है ना ही ये फॉलेसी है। तो ये आंसर आएगा आपके पास neither tautology nor contradiction. Okay, neither tautology nor contradiction should be your answer, C option. Next question देखिए, the statement P implies negation Q biconditional P and Q is a, इनमें से कौन सा सही ऑप्शन है आपको बताना है। आइए देखते हैं, ट्रुथ टेबल से करेंगे। सबसे पहले पी, फिर क्यू, फिर नेगेशन क्यू, फिर पी एंड नेगेशन क्यू, उसके बाद पी एंड क्यू, और उसके बाद P implies negation Q biconditional P, P and Q. Okay, इसको मैं सही कर देता हूं।
P and Q, ये सब अपन को बनाना है। आइए बनाते हैं। देखो P पर तो आएगा ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स, फिर आएगा true false true false, negation Q is false true false true. P and negation Q, P and negation Q का मतलब है, sorry P implies negation Q, sorry P implies negation Q. इसमें क्या होता है, अगर पहली ट्रू दूसरी फॉल्स है तो फॉल्स है, अदरवाइज हमेशा ट्रू है, ये ट्रू आ जाएगा। P एंड Q में क्या होगा, दोनों ट्रू तभी ट्रू होगा, अदरवाइज हमेशा फॉल्स होगा। अब इन दोनों पर करना है हमें बाय कंडीशनल ऑपरेशन। बाय कंडीशनल ऑपरेशन में आप जानते ही हो, बाय कंडीशनल ऑपरेशन में क्या होता है, दोनों की सेम वैल्यूज होंगी तो ही काम बनेगा। तो यहां पर ये फॉल्स, ये फॉल्स, ये फॉल्स और ये भी फॉल्स। इसका मतलब आपके सारे आंसर्स फॉल्स में आ रहे हैं। इसका मतलब ये है फॉलेसी, फॉलेसी या आप इसको कॉन्ट्रडिक्शन भी कह सकते हो। ठीक है, तो आपका आंसर आएगा B option. Okay, B option should be your answer. इसके बाद देखिए negation of the conditional, if it if, if it rains then I shall go to school. अब देखो मैंने आपको बताया था नेगेशन ऑफ कंडीशनल क्या होता है। Negation of P implies Q होता है P and negation of Q। तो हम यहां पर वैसी बात करेंगे। इफ इट रेन्स यानी कि ये है आपके पास, ये है आपके पास P, देन के बाद स्टार्ट होता है Q, तो ये लिखा हुआ है इफ P then Q, तो हमें इसका, हमें इसका नेगेशन लिखना है। तो हमारा आंसर आएगा P एंड नेगेशन Q, यानी it rains and I shall not go to school. This should be my negation of the given conditional statement. It rains and I shall not go to school. B is the correct answer. हाल ही में इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए जो ट्रूली प्रॉपर्टी बेस्ड होते हैं बच्चों। Next question, which of the following is logically equivalent to this statement? तो हमें पहले ये स्टेटमेंट के बारे में बात करनी होगी, इसकी ट्रुथ टेबल बना लेते हैं। सबसे पहले P लिखेंगे, फिर Q लिखेंगे, फिर नेगेशन ऑफ P लिखेंगे, फिर negation of P implies Q लिखेंगे और फिर लास्ट में इसका नेगेशन लिखेंगे। ओके, ये सारा काम हमें करना है। आइए स्टार्ट करें।
सबसे पहले true, true, false, false, true, false, true, false. Negation of P is false, false, true, true. Negation of P implies Q, negation of P implies Q, याद रहे negation of P implies Q कर रहे हो आप, आप इधर से इधर जाओगे, इधर से इधर जाओगे, इधर से इधर जाओगे, इधर से इधर जाओगे। तो बस यहां पर पहली स्टेटमेंट ट्रू और दूसरी फॉल्स, तो यहां पर फॉल्स आएगा, बाकी सब जगह पर ट्रू आएगा। फिर इसका नेगेशन करना है तो फॉल्स, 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 ट्रू, ये बनेगा। क्लियर है? अब हमें बात करनी है कि भैया ये जो है ये इनमें से किसके साथ लॉजिकली इक्विवेलेंट है। तो अगर हम ऑप्शन चेक करें, अगर हम ऑप्शन, क्योंकि इसमें ऑप्शन ही चेक करना है, अगर हम ऑप्शन चेक करें तो आप डी को चेक करो जरा, नेगेशन पी क्या होगा, false, false, true, true. Negation of Q क्या होगा, negation of Q is false, true, false, true. और अगर मैं इस पर एंड ऑपरेशन लगा दूं, negation P and negation Q, तो आ जाएगा फॉल्स, फॉल्स, फॉल्स और ट्रू। इसका मतलब this statement is logically equivalent to this, ठीक है, क्योंकि ये भी देखो क्या है, फॉल्स, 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 ट्रू, ये भी है फॉल्स, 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 ट्रू। तो D should be the correct answer. Next question देखिए बच्चों, ये इनमें से Pyqs भी चलते चले जा रहे हैं, ओके ना। नेगेशन ऑफ दिस स्टेटमेंट हमें बताना है किसके इक्विवेलेंट है। आइए बात करते हैं। तो इसका नेगेशन करना है, प्रॉपर्टी से हम चलेंगे तो ये हो जाएगा negation of R and S. Property लगाओगे तो एस एंड आर और नेगेशन एस, ये आ जाएगा। यहां पर फिर से प्रॉपर्टी लगाते हैं तो एस एंड आर और एस एंड नेगेशन एस हो जाएगा। एस एंड आर तो वैसा ही रहेगा, और एस और नेगेशन एस का एंड ऑपरेशन जब आप करोगे, ठीक है, तो आपके पास क्या आएगा, आइए बात करते हैं। इसको चेक करना पड़ेगा भैया हमें। तो देखिए अगर ये ट्रू है तो ये फॉल्स है, और अगर ये फॉल्स है तो ये ट्रू है। दोनों ही सूरतों में इनका एंड करने पर फॉल्स आएगा, यानी कि फॉलेसी आएगा। फॉलेसी के साथ किसी भी स्टेटमेंट का जब और ऑपरेशन करते हो तो इसको कैसे ऑब्जर्व करोगे, या तो ये ट्रू होगा, अगर ये ट्रू हुआ तो ट्रू और फॉल्स इज ट्रू, और अगर ये फॉल्स हुआ तो फॉल्स और फॉल्स इज फॉल्स। इसका मतलब दोनों ही सूरतों में आंसर वो आ रहा है जो कि इस स्टेटमेंट का आंसर है। तो आपका आंसर आएगा एस एंड आर। तो आंसर है बॉम्बे ऑप्शन, ठीक है। The Boolean expression which is given to you is equivalent to, इनमें से किसके बराबर है इसकी हमें बात करनी है, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं इसको, प्रॉपर्टी से सॉल्व करेंगे, बहुत आसा-, आराम से देखिएगा एक एक स्टेप।
P and negation Q और Q, इसको मैं पहले तो एसोसिएट कर देता हूँ by using associative property. Negation P and Q को अपन बाहर ही रखते हैं, इसको पलट कर लिखा तो Q, इसको पलट कर लिखा तो Q और P and negation Q आ जाएगा, ओके, और यहाँ पर आ जाएगा और negation P and Q, okay. अब देखिए यहाँ से हो जाएगा Q और P and Q और नेगेशन Q, ये बनेगा, ठीक है, ये लॉ अपन पढ़ चुके थे, और ये हो जाएगा negation P and Q as it is. इसके बाद देखिए ये क्या बनेगा, देखो ये अगर ट्रू हुआ, Q अगर ट्रू हुआ तो ये फॉल्स होगा, और अगर ये फॉल्स हुआ तो ये ट्रू होगा। दोनों ही सूरतों में इनका और करने पर तो ट्रू ही आएगा, मतलब ये हमेशा टॉटोलॉजी है। टॉटोलॉजी के साथ अगर आप किसी स्टेटमेंट का एंड कर रहे हो तो अगर ये ट्रू हुआ तो ट्रू ही आंसर आएगा, फॉल्स हुआ तो फॉल्स ही आंसर आएगा, मतलब इसका आंसर अल्टीमेटली ये स्टेटमेंट खुद आएगी, कौन, Q और P। तो अब ये पूरा हटके Q और P आ जाएगा, ठीक है। तो इसको मैंने लिख दिया P और Q और नेगेशन P and Q। अब यहाँ से नेगेशन P and Q को अपन आगे लिख लेते हैं और P और Q हो जाएगा, ठीक है ना। फिर अपन क्या कर रहे हैं, देखो अपन नेगेशन P and Q और P को क्लब कर देते हैं और Q को अलग रख देते हैं। <coughs> अब यहाँ पर अपन प्रॉपर्टी लगाएंगे, इसको पलट के लिख देता हूँ P और नेगेशन P and Q, क्योंकि, क्योंकि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं आती कभी भी, ठीक है ना। ये हो जाएगा P और नेगेशन P and P और Q और Q। अब ध्यान से देखना, P and negation P, अगर ये, अगर ये ट्रू है तो ये फॉल्स है, और अगर ये फॉल्स है तो ये ट्रू है। दोनों ही सूरतों में ये हमेशा बनेगी टॉटोलॉजी। अगर ये टॉटोलॉजी है, टॉटोलॉजी के साथ किसी का भी एंड करते हो तो आंसर वही स्टेटमेंट आती है, तो यहाँ पर P और Q ही आ जाएगा और इसका और होना है Q के साथ। तो यहाँ से आप लिख सकते हो P और Q और Q which will be ultimately equal to P और Q। तो P और Q would be your answer, that means B is the correct answer. Okay, next question देखिए बच्चों, JEE Main में आया हुआ क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में आपसे कहा है दो स्टेटमेंट्स दे करके कि भाई बताओ कि S1 टॉटोलॉजी है, S2 टॉटोलॉजी है, S1 और S2 दोनों ही टॉटोलॉजी हैं, या फिर S1 S2 में से कोई भी टॉटोलॉजी नहीं है। तो इसको हम ट्रुथ टेबल से करेंगे, ध्यान से देखिएगा। पहले हम P बनाएंगे, पहले P फिर Q, फिर R, फिर P और Q, ओके, then P और Q implies R, P implies R, then बनाएंगे P और Q implies R by conditional P implies R। Okay, आइए हम इसको स्टार्ट करें। सबसे पहले यहाँ पर चार बार ट्रू आ जाएगा और चार ही बार फॉल्स आ जाएगा, ये मैंने आपको बनाना बताया था। उसके बाद यहाँ पर दो बार ट्रू, दो बार फॉल्स, फिर दो बार ट्रू, दो बार फॉल्स, फिर true, false, true, false, true, false, true और फॉल्स आ जाएगा। क्लियर है? अब ध्यान से काम करेंगे। P और Q की बात चल रही है तो पहले में ट्रू आ जाएगा, फिर ट्रू आ जाएगा, फिर ट्रू आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा, फॉल्स आएगा, फॉल्स आएगा। ओके, अब P और Q का इम्प्लीकेशन R के साथ, तो याद रहे यहाँ से यहाँ पर आपको इम्प्लाई करना है। तो पहले में ट्रू, दूसरे में फॉल्स, तीसरे में ट्रू, चौथे में फॉल्स, फिर ट्रू, फिर फॉल्स, फिर ट्रू, फिर ट्रू। ओके, क्योंकि जब जब भी पहली स्टेटमेंट ट्रू और दूसरी स्टेटमेंट फॉल्स होगी तो आपको हमेशा फॉल्स ही लिखना है। इसके बाद P implies R पे आते हैं, तो अब आपको वहाँ से यहाँ तक इम्प्लाई करना है, ध्यान रखें P से R में इम्प्लाई करना है। तो फिर यहाँ पर ट्रू आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा और ट्रू आ जाएगा। अब इन दोनों पर बाय कंडीशनल लगाना है, तो पहले वाले में ट्रू, ओके, दूसरे वाले में ट्रू, तीसरे में ट्रू, चौथे में ट्रू, पांचवें में ट्रू, छठे में फॉल्स, फिर ट्रू, फिर ट्रू। तो एक फॉल्स आने की वजह से अब ये टॉटोलॉजी नहीं बन पाया। तो आप लिख सकते हो S one is not a tautology, S one tautology नहीं है। अब हम बात करेंगे एस टू की। तो देखिए इसमें ये वाला हिस्सा तो आ ही रहा है, ओके, तो अपन इसको तो एज इट इज दिमाग में रख लेते हैं, बाकी हटा देते हैं, ठीक है, और इसी पेज पर अपन काम कर लेंगे, देखते जाओ। अपने को P implies R भी चाहिए, अपने को Q implies R भी चाहिए। <clears throat> देखिएगा अब सबसे पहले अब मैं बना लेता हूं क्यू इंप्लाइज आर। जब मैं क्यू इंप्लाइज आर बनाऊंगा तो मेरा आंसर क्या आएगा, आइए देखते हैं। क्यू इंप्लाइज आर में मेरा आंसर आएगा true, then false, then true, ठीक है, देन, देन ट्रू, यहां तक पहुंच गए, फिर ट्रू, फिर ट्रू, फिर फॉल्स, फिर ट्रू और फिर ट्रू। गड़बड़ हो गई शायद, एक ज़्यादा लिख दिया मैंने, एक बार चेक कर लेते हैं। True, false, then true, then true, then true, then false. तो यहाँ पर एक ट्रू ज़्यादा आ गया, उसको मैं सही कर देता हूँ, ठीक है, इसको हटा देते हैं यहाँ से, आ जाइए वापस। तो देखो यहाँ पर ये ट्रू आ गया, फॉल्स आ गया, ट्रू आ गया, ट्रू आ गया, फिर ट्रू आएगा, फिर फॉल्स आएगा, फिर ट्रू, फिर ट्रू। तो फॉल्स, ट्रू और ट्रू, अब सही है, करेक्ट। अब इन दोनों पर हमें लगाना है बाय कंडीशनल, तो ये बनेगा, सॉरी इन दोनों पर हमें लगाना है और, नॉट बाय कंडीशनल, इन दोनों पर लगाना है हमें और। जब और लगाएंगे, मान लो ये लिखा हुआ है, अ, हमारे पास ए और बी, है ना, ताकि हमें दोबारा ना लिखना पड़े इतना बड़ा सा, ए और बी, तो ए और बी हम कर देते हैं। क्या आएगा भाई साहब, ट्रू आएगा पहले, फिर फॉल्स आएगा, फिर ट्रू, फिर ट्रू, फिर ट्रू, ट्रू, ट्रू और ट्रू, सारे ट्रू हो जाएंगे। अब हमें ए और बी का बाय कंडीशनल करना है इसके साथ, ठीक है। इनको गोला बना देते हैं और इनका रिजल्ट मैं ऊपर लिख दूंगा आराम से, आप आराम से चेक कर लीजिएगा फिर, ठीक है। चलिए फिनिश होने वाला है क्वेश्चन। तो पहले वाले में ट्रू आ जाएगा भाई, बाय कंडीशनल चल रहा है, दूसरे में भी ट्रू आ जाएगा, तीसरे में ट्रू, चौथे में क्या आ रहा है देखो, यहां पर फॉल्स है और यहां पर ट्रू है, तो यहां पर फॉल्स आ गया, मतलब ये भी टॉटोलॉजी कभी नहीं हो पाएगी, आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं है आपको। इसका मतलब एस वन और एस टू दोनों ही टॉटोलॉजीज नहीं है, ठीक है। लेंथी क्वेश्चन था बट ट्रुथ टेबल से हो जाता है ये, ठीक है। ये सॉल्यूशन आप देख सकते हो, पूरा ट्रुथ टेबल से कर रखा है। लास्ट में आप देख सकते हो neither S one nor S two is a tautology. Okay, next question देखिए, very easy question, JEE Main का क्वेश्चन है, कैसे करेंगे आइए देखते हैं। सबसे पहले मैंने पी बना दिया, ठीक है, ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स। फिर मैंने बनाया नेगेशन ऑफ क्यू। क्यू को दिमाग में रखो, क्यू, क्यू होता था ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स, तो ये होगा फॉल्स ट्रू फॉल्स ट्रू।
फिर P एंड नेगेशन Q मुझे करना है, तो ये फॉल्स, ये ट्रू, ये फॉल्स, ये फॉल्स। फिर मैं P इम्प्लाइज नेगेशन Q करना चाहता हूं, तो पहला फॉल्स हो जाएगा, फिर ट्रू, फिर ट्रू, फिर ट्रू। उसके बाद इन दोनों पर मैं फिर से बाय कंडी-, सॉरी कंडीशनल लगाना चाहता हूं, तो P and negation Q conditional P implies negation Q। इसका आंसर आएगा ट्रू, ट्रू, ट्रू और ट्रू। इसका मतलब यस इट्स अ टॉटोलॉजी। फटाफट से हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन में P और Q दो स्टेटमेंट्स आपको दे रखी हैं। Negation of P and P implies negation Q किसके इक्विवेलेंट होगा ये हमें बताना है। आइए इसको सॉल्व करते हैं। नेगेशन ऑफ P एंड, अब यहां पर लिखा हुआ है P इंप्लाइज नेगेशन Q। मैं आपको बता दूं P इंप्लाइज Q का रिजल्ट होता है नेगेशन ऑफ P और Q। तो यहां पर P इंप्लाइज नेगेशन Q है तो इसका रिजल्ट होगा नेगेशन ऑफ P और नेगेशन ऑफ Q। ओके, अब यहां पर आप प्रॉपर्टी लगा दोगे तो आपके पास आ जाएगा P and negation P और P and negation Q। Okay, बाहर नेगेशन लगा हुआ है उसको वापस अंदर डाल दीजिए तो नेगेशन ऑफ P, अच्छा पहले तो इसको काम, इसको अंदर ही सॉल्व कर, कर, कर सकते हो पहले आप, सुनो ध्यान से। <clears throat> भाई ये अगर आपके पास, ये अगर ट्रू हुआ तो ये फॉल्स होगा, और अगर ये फॉल्स हुआ तो ये ट्रू होगा। इन दोनों ही सिचुएशन में इसका जो एंड आएगा वो फॉलेसी आएगा। फॉलेसी के साथ किसी भी स्टेटमेंट का जब आप और ऑपरेशन कर रहे होते हो, ध्यान से सुनना, जब ये ट्रू होगा तो आंसर, अ, ट्रू आएगा, जब ये फॉल्स होगा तो आंसर फॉल्स आएगा। इसका मतलब इस केस में आपका आंसर हमेशा वो आएगा जो ये स्टेटमेंट आएगी। तो आपका आंसर आ जाएगा अंदर ही अंदर P and negation of Q, और बाहर नेगेशन लगने की वजह से अब आपका आंसर हो जाएगा नेगेशन ऑफ P और Q। तो नेगेशन ऑफ P और Q should be your answer, that means 3 is the correct answer. तो बच्चों अब इस सेशन में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं measurement of central tendency. JEE main topics की सीरीज चलती आ रही है, आपको पता है। सेट रिलेशन हम कर चुके हैं, मैथमेटिकल रीजनिंग हम कर चुके हैं। अब हम जो स्टार्ट कर रहे हैं वो है मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। इसमें आपको, अ, कुछ बातें याद रखनी हैं, बहुत सारी चीज़ें JEE में नहीं पूछता है, बट इस साल से ये एडवांस में भी इंक्लूड हो गया है, आपको पता होगा। तो एडवांस में इससे क्या क्वेश्चन आएगा वो मैं अगर, अ, स्पेकुलेट करूं तो मेरे हिसाब से वो प्रोबेबिलिटी और वेरिएंस का मिक्सचर क्वेश्चन आना चाहिए JEE के अंदर। ये मेरा प्रेडिक्शन है और देखते हैं कि ये सेट होता है या नहीं होता। अगर होता है तो आप ज़रूर कमेंट में करके लिख के बताइएगा मुझे।
अब देखो हम स्टार्ट कर रहे हैं बिना किसी देरी के मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। इसमें बहुत सारी थ्योरी वैसे एनसीईआरटी में आप देखोगे तो मिल जाएगी, लेकिन जो काम की चीज़ें हैं अपन सिर्फ उस पर फोकस करने वाले हैं। सबसे पहली बात तो इसमें आपको मीन निकालना होगा, ठीक है। अब मीन ये वाले तीन मीन तो आप जानते ही हो, ठीक है, लेकिन इस चैप्टर में हम जो पढ़ने वाले हैं वो है मीन, मीडियन और मॉड। मीन, मीडियन और मॉड। मॉड के बारे में बहुत ज़्यादा बातें, मॉड के बारे में बहुत ज़्यादा बातें नहीं पूछी जाती हैं। अ, बहुत ही सिंपल सी बात है। मॉड के बारे में मैं अभी आपको बता दूं कि आपके सेट ऑफ ऑब्जर्वेशंस में जो ऑब्जर्वेशन सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रही होती है वही मॉड होती है। ओके, अब मेन एम्फेसिस अपना होगा मीन पर और मीडियन पर। ओके, देखो अगर आप मीन निकालते हो तो sum of all observations upon number of observations कर देते हो, जिसको sigma X I upon N लिखते हो। अगर फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन आपको दे रखा है तो आपका फॉर्मूला हो जाता है sigma F I X I upon sigma F I. Sigma F I को आप लोग कैपिटल एन से डिनोट करोगे आइंदा से, ध्यान रखेंगे आप इस बात को। उसके बाद देखिए इसके एनसीईआरटी में कुछ शॉर्टकट्स मेथड भी दे रखे हैं। अगर कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है तो आप एक डीआई करके वेरिएबल का इस्तेमाल कर सकते हो, which is X I minus A, where A is assumed mean, है ना। एज्यूम्ड मीन कोई भी सेट ऑफ ऑब्जर्वेशन जो आपको दे रखी है उसमें से आप एज्यूम्ड मीन मान लोगे अपने हिसाब से, और फिर हर एक, अ, ऑब्जर्वेशन में से उस ए को माइनस करके डी आई के जैसे डी आई की वैल्यूज लिख लोगे, ठीक है। इससे आपकी कैलकुलेशन थोड़ी सी ईजी हो जाती है। और फिर sigma F I D I करके अपॉन सिग्मा एफ आई करके उसमें एज्यूम्ड मीन जोड़ने पर आपके पास मीन आ जाता है। इससे आपकी कैलकुलेशन थोड़ी सी मिनिमाइज हो जाती है। इन केस अगर डेटा ऐसा दे रखा हो कि पहले वाले फॉर्मूले यानी sigma F I X I upon sigma F I से आप उसको सॉल्व ना कर पाओ। उसके बाद इसी अगर इसमें भी आपके पास थोड़ी और ज़्यादा कैलकुलेशंस हो जाएं तो आप एक स्टेप और छोटा कर सकते हो। मान लो डी आई में कई बार ऐसे एलिमेंट्स आ जाते हैं दस, बीस, तीस, चालीस लाइक दिस, तो आप देखोगे सब दस से डिविजिबल है। तो जब ऐसा होता है तो आप यू आई करके एक कॉलम मानते हो जिसमें आप लिखोगे X I minus A upon H. Basically ये क्या है, डी आई अपॉन एच, ठीक है ना। एक और कॉलम बना दोगे यू आई नाम से डी आई अपॉन एच करके, इसको एच से यानी कि टेन से डिवाइड करते चले जाओगे। ओके, तो यहाँ पर ये क्या लिखा हुआ है देखो, sometimes during the application of shortcut method of finding the mean deviation D I are divisible by common number H. तो उससे डिवाइड करके आप यू आई का कॉलम लिख लेते हो और फिर ये वाला फॉर्मूला लगा दोगे, assumed mean plus H times sigma F I U I upon sigma F I. <coughs> In case अगर कैलकुलेशंस इस मेथड में भी आपको ज़्यादा लगे तो you can use this third technique. अगर इसमें भी ज़्यादा लगे तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर तो इसी से करना है, ठीक है। प्रॉपर्टीज ऑफ अरिथमेटिक मीन को आप बहुत अच्छे से ध्यान रखें। प्रॉपर्टीज ऑफ अरिथमेटिक मीन में सबसे पहली बात ये कही गई है, स्टेटिस्टिकल डेटा में sum of the deviation of items from A M is always zero. Deviation का मतलब क्या होता है कि आपके पास जैसे बहुत सारी ऑब्जर्वेशंस आपके सामने रखी हुई हैं वन से लेकर टेन तक मान लो, इसमें से मान लो आपने फाइव को मीन बना दिया, तो अब जब आप one minus five, two minus five, three minus five, four minus five, five minus five, फिर five minus six, five minus seven, five minus eight, five minus nine, five minus ten करोगे, सबको ऐड करोगे तो हमेशा जीरो आएगा। इसको आप प्रूव भी कर सकते हो, कैसे देखो, X I में से आप एक्स बार यानी कि मीन को माइनस कर रहे हो, यही तो डेविएशन होती है। इसको आप अलग-अलग करोगे तो सिग्मा एक्स आई हो जाएगा minus sigma X bar. Sigma X bar में से एक्स बार बाहर आ जाएगा, अंदर सिग्मा वन बचेगा, वो एन हो जाएगा। ओके, और सिग्मा एक्स आई, देखो आपको पता है कि मीन का फॉर्मूला होता था sigma X I upon N, तो सिग्मा एक्स आई की वैल्यू हो जाएगी एन एक्स बार, तो यहाँ पर एन एक्स बार हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल आउट होकर के जीरो हो जाएँगे। तो वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। सेकंड है, in statistical data the sum of squares of the deviation of items from M is least. Sum of squares जो होता है, अ, डेविएशन का, वो हमेशा लीस्ट होता है, मिनिमम होता है। Okay, third, if each of the given observation be doubled then their mean is doubled. Normal बात है, आप ऑब्जर्वेशन को डबल कर दोगे और जब आप उसको ऐड करके डिवाइड बाय एन करोगे तो आपके पास जो मीन होगा ओरिजिनल उसका डबल हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से अगर आप सब, सभी ऑब्जर्वेशन में ए से मल्टीप्लिकेशन करोगे तो ए टाइम्स हो जाएगा। तो बेसिकली इसी की स्पेशल, अ, सिचुएशन थर्ड वाला पॉइंट हो गया, ए की वैल्यू को आप टू कर दोगे तो थर्ड वाला पॉइंट बन जाता है। Arithmetic mean is independent of origin. Origin कहीं पर भी हो, शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन से मीन पर फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, it is not affected by the change in origin. ये सारे पॉइंट्स आप नोट डाउन करें, दिमाग में बिठा करके रखें। <clears throat> मीडियन की बात करते हैं। Median is the middle most or the central value of the variate in set of observations when the observations are arranged either in ascending, make a note, either in ascending or in descending order. या तो आप असेंडिंग ऑर्डर में जमा सकते हो या फिर आप डिसेंडिंग ऑर्डर में जमा सकते हो। मैं तो हमेशा असेंडिंग ऑर्डर में ही जमाता हूं, फर्क कुछ नहीं पड़ता, आपकी इच्छा है। It divides the arranged series in two equal parts. अब ध्यान से सुनो, इसमें मेन काम, जो मेन चीज आपको दिमाग में रखनी है वो ये है कि मीडियन निकालने के लिए आपको हमेशा सेट ऑफ डेटा को, अ, अरेंज करना पड़ेगा असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में। उसके बाद जो रूल लगाना है मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आपने अरेंज कर दिया और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस को पता लगा लिया कि वो इवन है या ऑड है। अगर एन ऑड है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस ऑड है, तो मीडियन होगा N plus one upon two th observation. और अगर आपके पास नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन इवन है तो फिर आपका मीडियन होगा N upon two th observation और N upon two plus one th observation का मीन, यानी कि डिवाइड बाय टू करने पर। क्लियर है? फॉर एग्जाम्पल मान लो मेरे पास सेट है, मान लो मेरे पास ऑब्जर्वेशन हैं फोर, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन। मैंने जानबूझ के ये लिया है, एक और ले लेता हूं thirteen. Okay, already it has been arranged in ascending order. तो आप देखोगे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितनी है, सेवन। अगर सेवन है तो मेरा मीडियन क्या होना चाहिए, मेरा मीडियन होना चाहिए seven plus one upon two th observation, यानी कि फोर्थ ऑब्जर्वेशन। फोर्थ ऑब्जर्वेशन यानी कि eight should be my median. Clear है? इसके बाद देखिए डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन में मीडियन कैसे निकाला जाता है। इसके लिए सबसे पहले क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को कैलकुलेट किया जाता है, उसके बाद एन अपॉन टू निकाला जाता है, एन होता है सिग्मा एफ आई के बराबर। उसके बाद सीधा cumulative frequency just greater than N upon two and determine the corresponding value of the variable. The value obtained in step third is the median. <coughs> इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए एक्स आई मेरे पास है इस तरीके से 3, 6, 9, 12, 13, 15, 21 और 22। मान लो एफ आई मेरे पास है 3, 4, 5, 2, 4, 5, 4, 3। ओके, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का कॉलम बनाना है या रो बनानी है। इस केस में हम रो की, रो की बात करेंगे। तो उसमें सबसे पहले 3 लिख देना है, 3 में 4 जोड़ो 7 यहाँ लिख दो, 7 में 5 जोड़ो 12 यहाँ लिख दो, 12 में 2 जोड़ो 14 यहाँ लिख दो, ऐसे करते करते आप चलते जाओ। 18 में 5 जोड़ो 23 यहाँ लिख दो, फिर 27 और लास्ट में आ जाएगा 30। इन सभी का जब आप एडिशन करोगे सिग्मा एफ आई तो ये 30 ही आ रहा है, यही एन है। अगर आप एन अपॉन टू निकालोगे तो आएगा 15। ओके, अब cumulative frequency just greater than N upon two देखो, 15 से जस्ट बड़ी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कौन सी है, 18। 18 के कॉरस्पॉन्डिंग वेरी-, वेरिएबल कौन सा है, 13, तो 13 ही आपके पास मीडियन होगा, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, आई थिंक आपको एग्जाम्पल से समझ में आ गया होगा। ओके, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। ग्रुप्ड डेटा के लिए ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, कुछ भी नहीं करना। प्रिपेयर द क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, जो कि आपको मैंने बता दिया कैसे प्रिपेयर करना होता है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी के, अ, के कॉलम को। उसके बाद मीडियन क्लास निकालिए। मीडियन क्लास का मतलब वो क्लास जिसमें कि आपका मीडियन हो सकता है, ठीक है, the class in which the N upon two th observation lies, वो आपके पास मीडियन होता है। The median value is given by the formula. Median value हमेशा इस फॉर्मूले से गिवन होगी। इसमें L plus N upon two minus F, capital F upon small F into H है। एल क्या है, lower limit of median class. जैसे मान लो 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, ये क्लास इंटरवल्स दे रखे हैं। मान लो ये आपके पास मीडियन क्लास है, तो मीडियन क्लास में जो 30 होगी वो एल की वैल्यू है, जो इनकी विड्थ होगी वो एच है, एच इज 40 माइनस 30 यानी कि 10 है ना, H is class interval width. Small F is what, frequency of the median class, जो भी इसके कॉरस्पॉन्डिंग फ्रीक्वेंसी रही होगी यहां पर एफ आई में, वो आपके पास कौन है, स्मॉल एफ की वैल्यू। और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या है, सॉरी कैपिटल एफ क्या है, cumulative frequency of the class preceding the median class, median class से जस्ट ऊपर वाली, ठीक है ना। <coughs> तो ये फॉर्मूला हो गया। इसके बाद मीन डेविएशन पर आते हैं। मीन डेविएशन का मतलब क्या होता है, आपके पास बहुत सारे ऑब्जर्वेशंस हैं, X one, X two, X three से लेकर के एक्स एन। तो आप यहाँ पर क्या करोगे, जब मीन निकालोगे या कोई भी एक एज्यूम्ड वेरिएबल निकाल, अगर मान लो, एक मिनट, ये लास्ट लाइन कट करना, <coughs> दोबारा ले रहा हूँ।
अब मीन डेविएशन पर आते हैं। मीन डेविएशन का मतलब क्या है, मान लो आपके पास बहुत सारे ऑब्जर्वेशंस हैं, एक्स वन है ना, एक्स टू, एक्स थ्री से लेकर एक्स एन। अब इसमें मान लो आपने mean deviation about some assumed mean निकालना है, मान लो वो ए है, तो आपको X I minus X one minus A करना पड़ेगा, आपको एक्स टू माइनस ए करना पड़ेगा, ऐसे करते करते एक्स एन माइनस ए करना पड़ेगा। ये जीरो ना हो जाए ऐड होने पर, इसलिए इस पर मॉड लगाना पड़ेगा। मॉड लगा दिया, मॉड लगा के इसका मीन ले लेना है, ठीक है। वही आपके पास mean deviation about that observation A है। अगर वो ऑब्जर्वेशन ए आप मीन बना दोगे तो मीन डेविएशन अबाउट मीन आ जाएगा, अगर वो आप मीडियन बना दोगे तो मीन डेविएशन अबाउट मीडियन आ जाएगा। Okay, this is the basic formula. <clears throat> अगर फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो इसमें आपको सिर्फ फ्रीक्वेंसी का मल्टीप्लीकेशन कर देना है और नीचे स्मॉल एन की जगह कैपिटल एन आ जाएगा। कैपिटल एन मैंने आपको बताया ही था, it is always sigma F I. Okay, इसके बाद वेरिएंस एंड स्टैंडर्ड डेविएशन पर आते हैं। देखो वेरिएंस का मतलब क्या होता है, आपने जो मीन डेविएशन निकाला है उसमें आपने मॉड का इस्तेमाल किया है एक्स आई माइनस ए। अगर आप इसमें मॉड की जगह स्क्वायर का इस्तेमाल करोगे, X I minus A square upon N, तो ये बन जाएगा वेरिएंस। और वेरिएंस का जो स्क्वायर रूट होता है वो होता है स्टैंडर्ड डेविएशन। ओके, <clears throat> तो यहाँ पर आप देख सकते हो वेरिएंस को डिनोट किया जाता है सिग्मा स्क्वायर से, इसका मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन को डिनोट किया जाएगा सिग्मा से। Mean and variance of binomial distribution की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक नॉर्मल फॉर्मूला है, आप तो याद रखो मीन का फॉर्मूला होता है एन इंटू पी और वेरिएंस का फॉर्मूला होता है एन पी क्यू। यहाँ पर पी और क्यू क्या है मैं आपको बता दूं, पी और क्यू का मतलब है, अ, प्रोबेबिलिटीज, किसकी प्रोबेबिलिटीज, सक्सेस की प्रोबेबिलिटीज और फेलियर की प्रोबेबिलिटीज, जो कि हम प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन में ऑलरेडी पढ़ते हैं। क्लियर है? अब हम आते हैं पहले क्वेश्चन पर। <coughs> मीन डेविएशन अबाउट मीन निकालना है मुझे। मीन डेविएशन अबाउट मीन निकालना है, ये डेटा मुझे दे रखा है। सबसे पहले तो मैं मीन निकाल लेता हूँ। एक्स बार हो जाएगा sigma F I X I upon sigma F I. Sigma F I X I का मतलब है 24 प्लस 90 प्लस 204 प्लस 207 प्लस 135 अपॉन सिग्मा एफ आई, यानी कि 18, 30, 39 और 44। ओके, ऐड कर दो तो it comes out to be 660 divide by 4, 44, यानी कि इट इज, uh, 60 डिवाइड बाय 4, यानी कि 15। ये तो आपके पास मीन आया है। अब आपको क्या निकालना है, मीन डेविएशन अबाउट मीन, यानी कि आपको निकालना है sigma F I mod X I minus X bar upon sigma F I. <coughs> Okay, sigma F I तो 44 है ही आपके पास। अब आप देखो इसका मतलब है एफ वन में आपको मल्टीप्लाई करना है मॉड एक्स वन यानी कि three minus fifteen, okay, plus ऐसे करते करते आपको चलना है एफ फाइव तक, और एफ फाइव में ट्वेंटी सेवन माइनस फिफ्टीन तक आप चले जाओगे, नीचे फोर्टी फोर से डिवाइड कर दोगे। वैल्यूज पुट करके जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो कुछ ऐसा आएगा। देखो तो sigma F one X one minus fifteen upon sigma F I को जब आप सॉल्व करोगे, ठीक है, यहां पर आई आई है और यहां पर आई इक्वल टू वन से फाइव है, ओके। जब सॉल्व करोगे तो आपके पास यहां पर आएगा ऊपर थ्री वन टू और नीचे आएगा फोर्टी फोर। टाइम बचाने के लिए मैंने कैलकुलेशन सीधा यहां पर बता दिया है, three one two upon forty four is seven point zero nine, okay. अगला क्वेश्चन देखो, if a variable takes the discrete values then the median is, इसका मीडियन क्या होगा? अल्फा पॉजिटिव है तो आप इसको सबसे पहले तो अरेंज कर दीजिए, किसमें, <coughs> इंक्रीजिंग ऑर्डर में। तो सबसे पहले आएगा alpha minus seven upon two, फिर आएगा alpha minus five upon two, फिर आएगा अल्फा माइनस, सॉरी, फिर आएगा अल्फा माइनस थ्री, इसकी जगह आएगा अल्फा माइनस थ्री, फिर आएगा फाइव अपॉन टू, फिर आएगा माइनस टू, फिर आएगा अल्फा माइनस हाफ, फिर आएगा अल्फा प्लस हाफ, फिर आएगा अल्फा प्लस फोर और फिर आएगा alpha plus five. Number of observations कितने आप देख लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ है। तो आपका जो मीडियन होने वाला है वो eight upon two th observation plus eight upon two plus one th observation का एवरेज होने वाला है, यानी कि फोर्थ प्लस फिफ्थ। फोर्थ कौन है? अल्फा माइनस टू। फिफ्थ कौन है? अल्फा माइनस हाफ। इसका आप एवरेज निकाल लीजिए तो your answer would be alpha minus five by four. So alpha minus five by four should be your answer, which is sitting in option A. Okay. <clears throat> Next is standard deviation हमें निकालना है सेवन स्कोर्स का, one two three four five six seven आपको दे रखा है। ध्यान से देखिए, मैं आपको बता दूं <coughs> वेरिएंस का जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया था उस फॉर्मूले को थोड़ा सा जब आप सॉल्व करते हो तो कुछ ये बनता है, sigma X I square upon N minus sigma X I upon N का होल स्क्वायर। ओके, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो sigma X I square upon N. बहुत काम का फॉर्मूला है बच्चों, बहुत क्वेश्चंस इस पे आ रहे हैं पिछले दो तीन सालों से, very important formula it is. तो अब हमें स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है। बेसिकली स्टैंडर्ड डेविएशन बोले या वेरिएंस बोले, आपको निकालना तो हमेशा वेरिएंस होता है, क्योंकि वेरिएंस का ही स्क्वायर रूट लेने पर आपको स्टैंडर्ड डेविएशन मिलता है। तो अब हम यही निकाल लेते हैं, बहुत ही सिंपल काम हो गया। वन स्क्वायर प्लस टू स्क्वायर से लेकर सेवन स्क्वायर upon seven minus mean, इन सब का मीन यानी one plus two plus seven upon seven का होल स्क्वायर, यही आपका आंसर होने वाला है। ठीक है, कैलकुलेट कर लेते हैं। वन से लेकर सेवन तक का सम हो जाएगा seven into eight into fifteen upon six, नीचे सेवन ऑलरेडी दे रखा है, minus seven into eight upon two into seven का होल स्क्वायर, कैंसिल हो गया। ये कितना हो गया भाई, ये हो गया टू थ्री जा, टू फोर जा, थ्री फाइव जा, तो ये हो गया ट्वेंटी माइनस टू से कटा फोर बार, फोर का square sixteen, twenty minus sixteen is four. ये तो वेरिएंस आया है, स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब फोर का स्क्वायर रूट है ना, स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब under root of variance x, ठीक है, इसका स्क्वायर रूट निकालना है, तो स्क्वायर रूट निकालोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, टू। क्लियर है। In a series of two n observations जिसमें half of them equal to a and remaining half of them equal to minus a, standard deviation is 2, then mod a क्या होगा? मैं बताता हूँ। स्टैंडर्ड डेविएशन जो है वो तो under root of variance x ही होता है, इसका मतलब under root of sigma X I square upon N minus sigma X I upon N का होल स्क्वायर होगा। अब सुनना ध्यान से, टोटल ऑब्जर्वेशंस कितनी है, टू एन है, एन तो ए है और एन माइनस ए है, तो जब सबको ऐड करोगे तो वो तो जीरो हो जाएगा कैंसिल होके, तो यानी कि इसकी वैल्यू तो जीरो आने वाली है, हमें कैलकुलेट सिर्फ इसको करना है। तो स्टैंडर्ड डेविएशन आपको टू दे रखा है, टू का स्क्वायर कर लो क्योंकि स्क्वायर रूट हटा दिया मैंने, और यहाँ पर मैंने क्या करा, A square plus A square कर दिया। कितनी बार हो जाएगा ये ऐड, टू एन टाइम्स ऐड हो जाएगा। नीचे कौन है, टू एन, तो यानी कि मेरे पास आएगा two N A square upon two N, cancel out हो गया, तो ए की वैल्यू कितनी, मॉड ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी। So two is the correct answer. Mean of the data set comprising of 16 observations is 16. If one of the observations valued 16 is deleted, very important question, ऐसे क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं 2019 से 22 में, आप Pyq उठाकर देखोगे भरे हुए हैं ऐसे questions. And 3 new observations valued 3, 4, 5 are added to the data, then the mean of the resultant data is. आराम से सॉल्व करूंगा, जो बच्चे पहली बार देख रहे हैं बहुत ध्यान से बहुत आराम से सीखिए। देखिए 16 ऑब्जर्वेशंस हैं, मान लो x one plus x two plus so on till x sixteen, ये ऑब्जर्वेशंस हैं। इनका जो मीन है वो आपके पास आया है कितना, 16 ही आया है। इसका मतलब x one plus x two से लेकर एक्स सिक्सटीन कितना हो गया भाई साहब, 16 का स्क्वायर कितना, 256। ये ओरिजिनल सिचुएशन दे रखी है। अब उसने बोला एक ऑब्जर्वेशन जिसकी वैल्यू 16 थी वो डिलीट हो गई, डिलीट कर दो भाई साहब, यानी कि इसमें से आप 16 को घटा दो, 16 को घटा दो और 3 न्यू ऑब्जर्वेशन 3 4 एंड 5 आर एडेड। 3 न्यू ऑब्जर्वेशन 3 4 और 5 ऐड हो गए। तो ये आपके पास क्या होना चाहिए, देखो एक घटाई और 3 ऐड हो गई, तो 16 में से एक घटाई तो 15 बची और 3 और ऐड कर दी तो 18। तो अब टोटल ऑब्जर्वेशंस आपके पास कितनी है, 18। तो x one plus x two plus x अट्ठारह, ये आपके पास नया सेट आ गया। ठीक है, इसकी वैल्यू कितनी है, बहुत इजीली आप निकाल सकते हो। इसकी वैल्यू तो आपको पता ही है 256। तो 256 में से 16 गए तो 240 बचा, प्लस 12 यानी कि 252। ये आपके पास नई ऑब्जर्वेशंस का एडिशन है। अब आपको इसका मीन निकालना है, तो जो न्यू मीन होगा एक्स बार न्यू, वो होगा इन सब का सम एक्स वन से लेकर के एक्स एटीन, और याद है नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन अब 18 हो गई हैं, तो 252 अपॉन 18, 9 से ये कट रहा है, 9 टू जा 18, 9 एट जा 72, और ये हो रहा है 9 टू जा 18, तो 2 से ये कट जाएगा 14 बार। <coughs> तो आपके पास जो नया मीन आएगा वो आएगा 14। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखो बच्चों, JEE Main में आया हुआ क्वेश्चन है, standard deviation of numbers 2 3 A and 11 is 3.5, then which of the following is true. इनमें से कौन सही है, आइए इसको सॉल्व करते हैं। अपने को पता ही है वेरिएंस का फॉर्मूला क्या होता है, मैंने आपसे पहले बोला स्टैंडर्ड डेविएशन पूछे चाहे वेरिएंस पूछे, आपको स्टार्टिंग तो वेरिएंस ही करनी है। तो वेरिएंस का फॉर्मूला होता है sigma X I square upon N minus X bar square. ठीक है, यानी कि अगर मैं स्टैंडर्ड डेविएशन की बात करूं तो it is under root of 2 square plus 3 square plus A square plus 11 square upon 4 minus 2 plus 3 plus A plus 11 upon 4 whole square. This is 3.5 given to you, which can be written as 35 upon 10. ठीक है, स्क्वायर कर दो दोनों तरफ बच्चों, ये हो जाएगा 121, 125, 134 plus A square upon 4 minus 16 plus A whole square upon 16। Squaring कर चुका हूं मैं। ये हो गया 5 7 जा, ये हो गया 5 2 जा, तो ये हो गया 49 बाय 4। ओके, 16 से मल्टीप्लाई भी कर दो हाथों हाथ, तो ये हो जाएगा A square plus 134 into 16 by 4 minus A square minus 256 minus 32 A. Okay, तो ये जो 16 था इससे मैं मल्टीप्लाई कर चुका हूँ, तो ये कैंसिल हो गया 4 से 4 बार, क्या बचा मेरे पास 196। <coughs> इधर आ जाओ, 196 इक्वल टू ये फोर से फोर बार, four A square minus A square is three A square. फिर four, one thirty four into four है, है ना, थोड़ी कैलकुलेशंस हैवी हो जाती हैं इसमें कई बार, बट कोई दिक्कत नहीं, चलते रहो आप आराम से। Minus two fifty six minus thirty two A, ये मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ रहा है, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व और एक थर्टीन, फोर वन जा फोर और एक फाइव, फाइव थर्टी सिक्स में से टू फिफ्टी सिक्स घटाना है आपको, तो कितना बचेगा, जीरो एट, अ, और टू, तो टू एटी बचा। तो आपके पास आ-, फाइनली आया three A square minus thirty two A plus two eighty is equals to one ninety six. One ninety six को भी इधर ले आओ और घटा दो, बस अब आंसर आने ही वाला है। तो ये कितना बचा भाई, दस में से छः गए तो चार और सत्रह में से नौ गए तो आठ, ये आपका आंसर है। देख लो कौन से ऑप्शन में बैठा है भाई, three A square minus thirty two A plus eighty four, यानी कि option A is the correct answer. Okay चलो next question is, if mean and variance of six observations, जो कि आपके सामने ये हैं, are ten and twenty by three, then mod A minus B की वैल्यू आपको बतानी है। ऐसे क्वेश्चंस बहुत आ चुके हैं बच्चों और आते ही रहते हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं मीन की। देखो एक्स बार की वैल्यू कितनी दे रखी है आपके पास, एक्स बार की वैल्यू आपके पास टेन दे रखी है। ओके, एक्स बार की वैल्यू टेन दे रखी है, मतलब कि इन सब का sum seven plus ten plus eleven plus fifteen plus A plus B upon six into ten हो जाएगा, क्योंकि सिक्स को मैं इधर ले आया। तो यहाँ से मुझे ए प्लस बी की वैल्यू मिल जाएगी बच्चों, sixty minus twenty six thirty six forty three, which is nothing but seventeen. Okay, तो ए प्लस बी इज सेवनटीन, ये पहली इक्वेशन हो गई आपके पास। <clears throat> उसके बाद आ जाओ वेरिएंस पर। वेरिएंस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है sigma X I square upon N minus X bar का स्क्वायर। वेरिएंस आपको दे रखा है twenty by three, sigma X I square यानी कि seven square plus ten square plus eleven square plus fifteen square plus A square plus B square upon six minus mean का स्क्वायर यानी कि टेन का स्क्वायर हंड्रेड, हंड्रेड इधर आएगा, three hundred three twenty by three हो जाएगा, सिक्स को उधर ट्रांसफर कर दो, ये हो जाएगा forty nine plus hundred one forty nine plus one twenty one plus two twenty five plus A square plus B square. Three से एक कटा टू बार, तो ये आया सिक्स फोर्टी, ये कितना आएगा, आ, तो ये आ रहा है आपके पास four ninety five plus A square plus B square. यहाँ से A square plus B square करने पर कितना आ रहा है, one forty five. A square plus B square आ गया, ए प्लस बी आ गया आपके पास। दोनों की मदद से आप ए और बी की वैल्यू निकाल सकते हो, लेकिन हमें तो मॉड ए माइनस बी निकालना है। तो mod A minus B Would be equal to under root of A minus B का whole square, which means A square plus B square minus two A B. यही तो होगा, A square plus B square की वैल्यू तो मेरे पास है, बस ए बी की वैल्यू और मुझे मिल जाए। अरे वो तो यहाँ से मिल ही जाएगी मुझे। इसको आप लिख दो ए प्लस बी का whole square minus two A B is equal to one forty five. तो टू ए बी की वैल्यू मुझे सीधी मिल जाएगी, ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी कि सेवनटीन का square minus one forty five. Seventeen का स्क्वायर आपको पता ही है टू एटी नाइन होता है, उसमें से वन फोर्टी फाइव घटा दीजिए तो चार, चार और एक बचेगा, वन फोर्टी फोर। तो A square plus B square की वैल्यू तो है वन फोर्टी फाइव और इसकी वैल्यू है वन फोर्टी फोर। तो वन फोर्टी फाइव में से वन फोर्टी फोर घटाने पर वन बचेगा। तो मॉड ए माइनस बी की वैल्यू कितनी है दोस्तों, वन। ओके, तो ये क्वेश्चन था आपका JEE Main में आया हुआ क्वेश्चन था। इसी तरह से सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो मैं मान रहा हूँ पिछले तीन चार साल के ऑब्जर्वेशन से वो ये है। बहुत क्वेश्चन हैं, आप इसमें फील करोगे जब आप Pyqs करोगे तो, ठीक है। अब हम बढ़ रहे हैं आगे हाइट एंड डिस्टेंस की तरफ। ओके, देखो हाइट एंड डिस्टेंस में बच्चों कुछ भी ज़्यादा चीज़ नहीं है, थ्योरी के नाम पर दो बातें हैं, एंगल ऑफ डिप्रेशन और angle of elevation. Angle of elevation ये रहा, देखो हॉरिजॉन्टल लाइन से जब ऑब्जर्वर यहाँ से ऊपर की तरफ देखता है, लाइन ऑफ ऑब्जर्वेशन उसकी ऐसी रहती है, तो ये एंगल आपके पास एंगल ऑफ एलिवेशन बन जाता है। और एंगल ऑफ डिप्रेशन में हॉरिजॉन्टल लाइन से आपका जो ऑब्जर्वर है वो नीचे की तरफ देखे तो ये एंगल आपका एंगल ऑफ डिप्रेशन बन जाता है। <coughs> ठीक है, अब इससे अपन क्वेश्चन करना स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन देखिए बच्चों, पहला क्वेश्चन हाइट एंड डिस्टेंस पर मैं ले रहा हूं आपके लिए। The angle of elevation of the top of the tower observed from each of the three points A B and C on the ground forming a triangle is the same angle alpha. Make make a note, same angle alpha. Same angle alpha का मतलब ये हो गया कि जो फुट ऑफ टावर होगा वो सरकम सेंटर पर होगा। ये एक इंपॉर्टेंट ज्योमेट्रिकल पॉइंट जो आप में से मैक्सिमम लोगों को याद होना चाहिए। Foot of tower must be at circumcentre, और ये सरकम सेंटर पर होगा, शायद इसीलिए इसने सरकम रेडियस का जिक्र किया है। If R is circum radius then triangle ABC of triangle ABC then height of the tower is. अब ये क्वेश्चन बहुत आसान हो चुका है क्योंकि आप ट्रायंगल बनाओगे एबीसी, उसके बाद आप क्या करोगे, आपको पता है टावर यहां पर है, टावर को आप यहां पर लगा दीजिए, ये टावर है, ऐसे थ्री डी फिगर है। ये जो एंगल है ये अल्फा है, ठीक है, ये जो एंगल है ये अल्फा है, और ये जो एंगल है ये भी अल्फा ही है। ये जो एंगल आ रहा है ना यहाँ पे, ये वाला, this angle is also alpha. Okay, अब ध्यान से देखते जाओ, <clears throat> यहां पर फुट ऑफ टावर है तो ये हाइट होनी चाहिए टावर की। ये थ्री डी फिगर है, आपकी तरफ आ रहा है ऐसे, ओके, ये हाइट है और ये 90 डिग्री होना चाहिए। तो और ये कितना दे रखा है, ये आपको आर दे रखा है, तो ये परपेंडिकुलर हो गया और ये बेस हो गया, तो H upon R should be equal to tan alpha. तो आप देख सकते हो हाइट की वैल्यू कितनी आ गई, R tan alpha. So D is the correct answer. Okay, Next question is the angles of elevation of the top of a tower from two points A and B on the ground distant A and B from the tower are complementary. If the line AB passes through the foot of the tower, then height of the tower is. देखो पहले डायग्राम बना लिया करो हमेशा ऐसे क्वेश्चंस में। Look at the board very carefully. दो पॉइंट्स हैं और ये हाइट, ये टावर की हाइट है। इन दो पॉइंट्स से जो कि ए और बी है, ये ए है, ये बी है, इसको पी, इसको क्यू मान लो, ओके, इसको आप हाइट मान लो एच। तो आपके जो एंगल्स ऑफ एलिवेशन है ए और बी से on the ground distant A and B from the tower. अच्छा, ए तो ए डिस्टेंस पर है टावर से और बी बी डिस्टेंस पर है, वेरी इंपॉर्टेंट। और ये दोनों एंगल्स कैसे हैं? कॉम्प्लीमेंट्री, मतलब अगर एक अल्फा है एक बीटा है तो बीटा बराबर हो जाएगा 90 minus alpha according to the question. और line A B passes through the foot of tower, ठीक है, हाइट ऑफ टावर अपन को बताना है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो देखो स्टार्ट करते हैं अपन क्वेश्चन को। सबसे पहले मैं क्या करता हूं, एच अपॉन ए क्यू कर देता हूं। H upon A Q, H upon A Q perpendicular upon base, angle should be alpha. तो एच इज इक्वल्स टू आ जाएगा A Q tan alpha, okay. और ए क्यू क्या है? A Q is what? A, तो it is just A tan alpha, okay, let it be first. इसके बाद मैं क्या करता हूं, मैं एच अपॉन बी क्यू ले लेता हूं। ट्रायंगल कौन सा यूज किया मैंने? पी बी क्यू। तो H upon B Q means tan beta, tan beta means tan 90 minus alpha, tan 90 minus alpha means cot alpha. तो यहां से एच आ जाएगा B Q, B Q means B cot alpha, okay. अब मैं क्या करता हूं, फर्स्ट को और सेकंड को मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि मुझे अल्फा को एलिमिनेट करना है। तो एच स्क्वायर बराबर हो जाएगा A B tan alpha cot alpha, tan alpha cot alpha cancel और एच की वैल्यू आ जाएगी under root of A B. So C is the correct answer, okay. अगला क्वेश्चन देखो बच्चों, JEE Main में आया हुआ क्वेश्चन है, आराम से देखिए। Angle of elevation of a cloud C from a point P 200 meter above a still lake is 30 degree. If the angle of depression of the image of C in the lake from the point P is 60 degree, then PC in meter is equal to. <coughs> सबसे पहले इस क्वेश्चन का डायग्राम हम लोग बनाएंगे। Look at the diagram very carefully. ये लेक मान लो आप, ओके। और अब according to the question angle of elevation of a cloud C from a point P, अच्छा, from a point P 200 metre above a still lake, तो ये पॉइंट पी जो है ना वो यहाँ नहीं है, वो यहाँ पर है, ध्यान से देखना, यहाँ पर है कहीं पर। ये 200 मीटर ऊंचा है। यहाँ से जो एंगल ऑफ एलिवेशन है किसी क्लाउड का, ये हॉरिजॉन्टल है, ये बताया है कितना, 30 डिग्री। ओके, ये क्लाउड है, यहाँ पर सी लिख लो। If the angle of depression of the image of C, अब इस क्लाउड का इस लेक के रिस्पेक्ट में जो इमेज बन रही होगी वो बिल्कुल एग्जैक्टली उतनी दूरी पर बन रही होगी जितनी दूरी पर क्लाउड है। ये सी डैश ले लो, है ना। यानी कि अगर मैं इसको एच नाम देता हूं पूरी हाइट को, तो ये नीचे वाले भी कौन है, ये भी हाइट एच ही होगी, मानते हो। और अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन ये जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है ये कितना है भाई साहब, ये 60 डिग्री है। <coughs> Then PC in metre is equal to, आपको ये पीसी लेंथ निकालनी है, ये you are asked to find this length, ये क्या होगी। बढ़िया क्वेश्चन है, आराम से देखना कैसे करेंगे हम इसको। सबसे पहले मैं ये जो डिस्टेंस है इसको तो एक्स मान लेता हूं, ये काम आएगा मेरे, ठीक है। ये इतनी हाइट 200 दे रखी है मुझे, तो ये बची हुई हाइट कितनी हो गई, एच माइनस टू हंड्रेड, ये भी आप लिख लो। अब हम काम चालू कर सकते हैं। देखो बस दो ट्रायंगल इस्तेमाल करूंगा, एक तो मैं ये वाला ट्रायंगल इस्तेमाल करने वाला हूं, कौन सा, एक तो ये वाला ट्रायंगल इस्तेमाल करूंगा और एक ये वाला ट्रायंगल इस्तेमाल करूंगा, <coughs> ठीक है। और इसमें मेरा काम हो जाएगा आराम से। अब देखते जाओ हम कैसे इसमें काम करने वाले हैं। सबसे पहले मैं अगर इस पॉइंट को एम नाम दे दूं तो सी एम पी ट्रायंगल में देखना आप, इसमें अगर मैं h minus two hundred upon x करूं तो आएगा मेरे पास टेन थर्टी डिग्री। उसके बाद मैं triangle P M C dash में आता हूं, इसमें अगर मैं एच प्लस टू हंड्रेड है ना, ये एच है यहाँ तक, यहाँ, यहाँ से यहाँ तक तो, और प्लस टू हंड्रेड अपॉन एक्स करूँ तो ये हो जाएगा टेन सिक्सटी डिग्री। ओके, दोनों को कर देते हैं अपन डिवाइड, तो आ जाएगा एच माइनस टू हंड्रेड, यहाँ से एच की वैल्यू मिल जाएगी मुझे, h upon h plus two hundred, x x तो कैंसिल हो गया, tan thirty one upon root three और ये है रूट थ्री, तो ये हो जाएगा वन अपॉन थ्री। तो यहाँ से जाएगा three h minus six hundred is equals to h plus two hundred. तो यहाँ से एच की वैल्यू आ रही है दोस्तों 400, ये है हाइट की वैल्यू कितनी, 400। ओके, हाइट आ गई भाई साहब। अब हमें ये निकालना है पीसी। मान लो ये डी डिस्टेंस था <coughs> तो पीसी कैसे निकालेंगे, आइए देखिए। ट्रायंगल सीएमपी में ही हम चलते हैं और ट्रायंगल सीएमपी में हम क्या करने वाले हैं, देखो एच तो मेरे पास 400 आ चुका है, तो 400 माइनस टू हंड्रेड इज 200, तो h माइनस टू हंड्रेड अपॉन डी जब मैं करूँगा तो ये आएगा साइन थर्टी डिग्री, यानी कि, अ, four hundred minus two hundred upon D is equals to one upon two, यानी डी की वैल्यू आ गई है फोर हंड्रेड, तो four hundred is your answer. ठीक है बच्चों, इस तरह के क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस कर सकते हो हाइट एंड डिस्टेंस के। इसमें कोई थ्योरी नहीं होती है, नॉर्मल आपका कॉमन सेंस और कैलकुलेशंस, डायग्राम बनाने की कला और डायग्राम को यूज करने का स्टाइल, ये आपके पास होना चाहिए। That's it for this series. इसमें अपन ने JEE Main टॉपिक्स पूरे कवर कर लिए हैं, जिसमें अपन ने, अ, statistics, uh, mathematical reasoning, set relation और हाइट एंड डिस्टेंस को पढ़ा है। दैट्स इट बच्चों, all the very best for your JEE Main. Thank you.
आशा करता हूँ हमारे टॉप एजुकेटर का यह लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है और सही बताऊँ तो पुण्य भी मिलता है। मुझे सुनने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.